सिगरेट पीना कैंसर का कारण और जानलेवा है। शराब।
रेडी 2011 की एक भारतीय हिंदी भाषा की एक्शन कॉमेडी फ़िल्म है, जिसका निर्देशन Anees Bazmee ने किया है। T Series films, Ravel Grounds entertainment and software private limited द्वारा सोहेल खान प्रोडक्शंस और इरोज इंटरनेशनल। यह फ़िल्म श्रीनू वैतला द्वारा निर्देशित इसी नाम की 2008 की तेलुगु फ़िल्म की आधारित रीमेक है। इस फ़िल्म में लंदन ड्रीम्स के बाद Salman Khan और Asin थोटुमकल उनकी दूसरी फ़िल्म में एक साथ हैं। तैयार रवेव सिनेमाज और वन ऑफ़ इंटरटेनमेंट द्वारा वितरित किया गया था। खान ने फ़िल्म का वर्णन भी किया था, जबकि कहानी गोपी मोहन और कोना बेकेंट ने लिखी थी। इस फ़िल्म के निर्देशक हैं Anees Bazmee और इस फ़िल्म के लेखक हैं राजीव कौल, इकराम अख्तर, राजन अग्रवाल और इसे संपादित किया है निसार अख्तर और फरहाद साजिद ने और इसकी कहानी लिखी है गोपी मोहन और कोना बेकेंट ने और यह मूवी आधारित है श्रीनू वैतला द्वारा तैयार किया गया था। इस फ़िल्म को निर्मित करने वाले हैं रजत रवैल, Bhushan Kumar, नितिन मनमोहन, कृष्ण कुमार, सुहेल खान और इस फ़िल्म को अभिनीत किया है Asin थोटुमकल, Salman Khan और इस फ़िल्म का छायांकन करने वाले हैं सुनील पटेल और इस फ़िल्म को संपादित किया है रितेश सोनी ने और इस फ़िल्म में संगीत दिया है प्रीतम चक्रवर्ती ने। यह मूवी 3 जून 2011 को भारत में रिलीज हुई थी। इसकी कार्यकारी समय है 145 मिनट, देश भारत, भाषा हिंदी। अगर बजट की बात की जाए तो यह मूवी 30 करोड़ के बजट पर तैयार हुई थी। अगर इसके बॉक्स ऑफिस कलेक्शन की बात करें तो इसने बॉक्स ऑफिस पर 180 करोड़ की शुद्ध कमाई की थी। प्रधान फोटोग्राफी जून 2010 में शुरू हुई फ़िल्म की शूटिंग श्रीलंका, बैंकॉक और मुंबई में की गई थी। फर्स्ट लुक पोस्टर 5 अप्रैल 2011 को लॉन्च किया गया था। 3 जून 2011 को दुनिया भर में नाटकीय रूप से रिलीज किया गया था। रेडी ने एक गैर अवकाश फ़िल्म के लिए भी सभी रिकॉर्ड तोड़ दिए। इसने भारत में तीस रुपये की तुलना में 120 करोड़ की शुद्ध कमाई की थी। करोड़ का बजट था और आजीवन वैश्विक संग्रह 180 करोड़ था। फ़िल्म को आलोचकों से मिश्रित समीक्षा मिली है। इसके संगीत, हास्य और खान के प्रदर्शन के लिए प्रशंसा मिली है, लेकिन इसकी लंबाई और पटकथा के लिए आलोचना की गई है। रेडी टू नामक एक आध्यात्मिक सीक्वल की घोषणा जुलाई 2018 में की गई थी। Asin की शादी के बाद फिल्मों में संन्यास लेने के कारण यह पुष्टि हो गई है कि वो अगली कड़ी में वापसी नहीं करेंगे। तो दोस्तों, इस फिल्म की कहानी शुरू होती है फुर्तीला प्रेम अपने प्रेमी राजू के साथ अपनी सहेली खुशी को भगाने में मदद करता है। इससे उसके पिता अभिनव और कपूर नाराज हो जाते हैं। प्रेम अपने परिवार को शांत कराता है, जो एक महिला पूजा के साथ उसकी शादी तय करता है। संजाना जो अभी-अभी अपनी शादी से भागी है, प्रेम को अपने चाचा को पूजा छोड़ने के बारे में बताते हुए सुनाती है। जैसा कि कपूर परिवार अभी तक उससे नहीं मिला है, संजाना उसके रूप में पोज देती है और साथ रहती है और जल्द ही कपूरों पर जीत हासिल कर लेती है। उसके मामा अमर और सूरज उसकी शादी कराने के लिए दूल्हे की तलाश करते हैं। सूरज का बेटा आर्यन प्रेम के कारण कोमा में चला जाता है, जिसे संजाना की पहचान का पता चलता है, लेकिन वे प्यार में पड़ जाते हैं। सूरज संजाना को ले जाता है। सच्चाई के बावजूद कपूर अभी भी उससे प्रेम की पत्नी के रूप में चाहते हैं। संजाना से वादा करते हुए वो उससे शादी करने का एक रास्ता खोज लेगा। प्रेम बलि के भतीजे के रूप में पेश करता है, जो एक चार्टर्ड अकाउंटेंट है, जो अमर और सूरज की सेवा करता है। जल्द ही कपूर परिवार ने चौधरी को धोखा देकर संजाना को प्रेम से शादी करा करने दिया। आर्यन ठीक हो जाता है और प्रेम के बारे में खुलासा करता है, जो तब बताता है कि कैसे संजाना की दिवंगत मां गीता उनका मिलन चाहती थी और उसकी शादी कर दी गई। अमर और सूरज को अपनी गलती का एहसास होता है और उन्हें माफ़ कर दिया जाता है। अंत में प्रेम और संजाना शादी कर लेते हैं और अपनी शादी की तस्वीर खींच लेते हैं। तो दोस्तों, इस फिल्म में किसने कौन सा रोल प्ले किया इसके बारे में भी हम आपको बताते चलें। प्रेम कपूर के रूप में Salman Khan, सुमित्रा और राम के बेटे भरत और लक्ष्मण के भतीजे खुशी का दोस्त संजाना के पति हैं। संजाना सिंह कपूर पूजा मल्होत्रा नकली के रूप में, Asin थोटुमुकल गीता की बेटी ईश्वर की पोती अमर और सूरज की भतीजी हैं। अर्जुन और आर्यन के चचेरे भाई हैं। पूजा का धोखेबाज प्रेम की पत्नी है। बलिदान भारद्वाज उर्फ बल्ली के रूप में परेश रावल जी हैं। अमर और सूरज के चार्टर्ड अकाउंटेंट की सेवा शकुंतला का पति कर रहा है। महेश मांजरेकर राम कपूर उर्फ के के मोदी के रूप में हैं। भारत भरत और लक्ष्मण के भाई सुमित्रा के पति प्रेम के पिता सुमित्रा कपूर के रूप में अनुराधा पटेल हैं। राम की पत्नी प्रेम की मां हैं। आस्था गिल के रूप में ओलिविया भार भरत कपूर उर्फ बीके मोदी के रूप में मनोज जोशी जी हैं। राम और लक्ष्मण के भाई सुमन का पति प्रेम के चाचा हैं। प्राची पाठक सुमन कपूर के रूप में भरत की पत्नी प्रेम की चाची हैं। मनोज पहावा लक्ष्मण कपूर उर्फ श्री सम्राट माथुर के रूप में हैं। राम और भरत के भाई शीला के पति प्रेम के चाचा हैं। किरण आहूजा शीला कपूर उर्फ श्रीमती यातिका माथुर लक्ष्मण की पत्नी प्रेम की चाची हैं। ईश्वर चौधरी के रूप में पुनीत ईश्वर हैं। गीता अमर और सूरज के पिता संजाना, अर्जुन और आर्यन के दादा, जूनियर अमर के परदादा हैं। सूरज चौधरी के रूप में शरद सक्सेना ईश्वर का बेटा, गीता और अमर के भाई शालिनी का पति संजाना और अर्जुन के चाचा आर्यन के पिता हैं। शालिनी चौधरी उर्फ शालू के रूप में प्रवीण देश पांडे सूरज की पत्नी संजाना और अर्जुन की मौसी आर्यन की मां हैं। अमर चौधरी के रूप में अखिलेंद्र मिश्रा ईश्वर का बेटा, गीता और सूरज के भाई राधिका के पति हैं। संजाना और आर्यन के चाचा अर्जुन के पिता जूनियर अमर के दादा हैं। राधिका चौधरी के रूप में है गार्गी पटेल, अमर की पत्नी संजाना और आर्यन की मौसी, अर्जुन की मां जूनियर अमर की दादी हैं। आर्यन चौधरी के रूप में नितिन धीर शालिनी और सूरज का बेटा है। ईश्वर का पोता गीता अमर और वीर का भतीजा संजाना और अर्जुन की चचेरी बहन है। आर्य बब्बर वीरचंद्र त्यागी के रूप में शालिनी की बहन का पति आर्यन के चाचा हैं। आयशा चौधरी के रूप में ईवा ग्रोवर हैं। अर्जुन की पत्नी जूनियर अमर की मां हैं। अमर चौधरी उर्फ छोटा अमर के रूप में मोहित बघेल हैं। आयशा और अर्जुन का बेटा राधिका और अमर का पोता ईश्वर के पपोत्र हैं। जसविंदर गार्डनर शकुंतला भारद्वाज उर्फ शकू के रूप में बलिदान की पत्नी हैं। लहरी के रूप में सुदेश लहरी हैं। अरुण बली गुरुजी के रूप में हैं। छोटे गुरुजी के रूप में हेमंत पांडे हैं। अभिनव पाठक के रूप में मिथिलेश चतुर्वेदी और खुशी के पिता हैं। अमृता रायचंद पूजा मल्होत्रा के रूप में हैं। शालिनी साहुता नैना परोजकर के रूप में कपूर की नौकरानी हैं। कुब्रा सैद सुनैना सेठी के रूप में कपूर की नौकरानी हैं। युवराज मेहरा के रूप में राजीव काचरू राधिका की बहन के पति अर्जुन के चाचा हैं। किरण चौकसी के रूप में कंगना रानौत गौरव की प्रेमिका और प्रेमी हैं। खुशी पाठक सोनकर के रूप में जरी खान अभिनव की एक बेटी, प्रेम का दोस्त गौरव की पूर्व मंगेतर राजू की पत्नी हैं। गौरव किर्लोस्कर के रूप में अरबाज खान किरण की प्रेमी और प्रेमी खुशी की पूर्व मंगेतर हैं। राजकुमार सोनकर उर्फ राजू के रूप में अजय देवगन खुशी के पति हैं। ताराचंद्र अग्रवाल के रूप में संजय दत्त विवाह रजिस्ट्रार तलाक वकील हैं।
इस फिल्म की शूटिंग पहले मॉरिशस में होनी थी, हालांकि Salman Khan के अनुरोध पर स्थान बदलकर श्रीलंका कर दिया गया था। Salman Khan ने श्रीलंका को भारत से निकटता और भारतीय प्रस्तुतियों के लिए इसे उपयुक्त परिदृश्य के रूप में चुनने के अपने निर्णय का वर्णन किया। शूटिंग 20 जून 2010 को कोलंबो में शुरू हुई थी। शूटिंग का पहला शेड्यूल कोलंबो और पड़ोसी बेटोटा के स्थानों पर 27 दिनों से अधिक समय तक चला था। इस दौरान लगभग 40 परसेंट फिल्मांकन पूरा हो गया था। शूटिंग का दूसरा शेड्यूल अक्टूबर 2010 में शुरू होने वाला था, लेकिन Salman Khan की आंखों की समस्याओं के कारण इसमें देरी हुई। मुख्य अभिनेता ने Anees Bazmee से तब तक शूटिंग में देरी करने का अनुरोध किया जब तक कि उनकी हालत में सुधार नहीं हो जाता है। मुंबई में 3 नवंबर 2010 से फिर से शूटिंग शुरू हुई। तैयार के हिस्से मुंबई के फिल्म सिटी और मुंबई के उत्तर में मध्य द्वीप में चेरिस स्टूडियो में शूट किया गया था। शूटिंग का अंतिम शेड्यूल फरवरी 2011 में बैंकॉक में शुरू हुआ था। रिपोर्टों के अनुसार अभिनेता अजय देवगन, संजय दत्त और कंगना रनौत जो डेविड धवन की फिल्म की शूटिंग के लिए बैंकॉक में थे। राज कल्स को Salman Khan ने फिल्म का हिस्सा बनने के लिए बुलाया था। तीनों ने कैमियो अपीयरेंस करते हुए एक दिन के लिए शूटिंग की। अरबाज खान और जरी खान ने भी फिल्म में छोटे कैमियो के लिए शूटिंग करने की पुष्टि की थी। शूटिंग का अंतिम शेड्यूल मार्च 2011 में पूरा हुआ। रेडी के दो गाने करेक्टर ढीला और ढिंग चिका टिक ढिंग चिका टिक, जिन्हें बैंकॉक में फिल्माया गया था, मुंबई के फिल्म सिटी स्टूडियो में फिर से शूट किया गया था। निर्माता Bhushan Kumar के अनुसार पूरी प्रोडक्शन टीम को लगा कि दृश्य गाने के अनुकूल नहीं हैं। गीत करेक्टर ढीला, जिसमें Salman Khan और जरी खान एक कैमियो उपस्थिति में हैं, अनुभवी अभिनेता राज कपूर, दिलीप कुमार और धर्मेंद्र को श्रद्धांजलि दी है। इस फिल्म की रिलीज की तारीख पहले 27 मई को निर्धारित की गई थी, लेकिन बाद में इसे 3 जून तक बढ़ा दिया गया था। कई मल्टीप्लेक्सों में 29 मई में रिलीज के पाँच दिन पहले को अग्रिम बुकिंग खोली गई। यह कम से कम 1000 यूएफओ डिजिटल प्रिंटरों और लगभग 1900 प्रिंटरों पर रिलीज होने वाली पहली भारतीय फिल्म बन गई। सिंगल स्क्रीन पर अग्रिम दबंग से मेल खाता था और यहां तक कि इसे कई जगहों पर बेहतर भी किया गया है। विश्व प्रीमियम ने 1 जून 2011 को दुबई के ग्रैंड सिनेप्लेक्स में हुआ था।
इस फिल्म को आलोचकों से मिश्रित समीक्षा मिली। The times of India के निकहत काज़मी ने इसे पाँच में से तीन स्टार देते हुए कहा कि यह फिल्म अभिनेता के बजाय मनोरंजन करने वाली Salman Khan के लिए एक बेजोड़ गीत है और हाँ, यह उस स्तर पर काम करती है। बॉलीवुड हंगामा के तरण आदर्श ने फिल्म को पाँच में से चार पुरस्कार देते हुए कहा, कुल मिलाकर रेडी सख्ती से जनता के लिए और उन लोगों के लिए है जो आमतौर पर मसाला मनोरंजन पसंद करते हैं। फिल्म सुपर संगीत करेक्टर ढीला के साथ खुद को गौरवान्वित करती है और ढिंग चिका टिक ढिंग चिका चिक परिहास और नौटंकी बहुत और निश्चित रूप से Salman Khan जनता के प्रिय और इस फिल्म के मुख्य धारा फिल्मफेयर पाँच में से चार सितारों को भी सम्मानित किया है। जबकि टिप्पणी करते हुए जब Salman Khan या रजनीकांत की फिल्म की बात आती है तो उस उनका प्रदर्शन महत्वपूर्ण नहीं होता। जब Salman Khan या रजनीकांत की फिल्म की बात आती है तो उनका प्रदर्शन महत्वपूर्ण नहीं होता, यह दर्शकों का प्रदर्शन है जो मायने रखता है। इसे साढ़े तीन स्टार की रेटिंग दी और कहा, रेडी बॉक्स ऑफिस पर अच्छा स्कोर करेगी। एक शानदार शुरुआत, सुपरहिट संगीत, Salman Khan और एक अच्छे मनोरंजन के लिए धन्यवाद खुराक है। एनडीटीवी मूवी की अनुपमा चोपड़ा ने टिप्पणी करते हुए दो सितारों को सम्मानित किया, शुक्र है कि रेडी उसी आत्मा चूसने वाली श्रेणी में है जैसे कि निर्देशक Anees Bazmee की पहली फिल्म थैंक यू और नो प्रॉब्लम, लेकिन यह अभी भी उनके विशेष ब्रांड में बहुत अधिक है। ब्रेन डेड हंसी मजाक के लिए कुछ भी। रेडिफ़ डॉट कॉम के राजा सेन ने फिल्म को यह कहते हुए डेढ़ स्टार से सम्मानित किया है कि रेडी कोई मतलब निकालने की कोशिश भी नहीं करता और इसीलिए सपाट हो जाता है। केवल यह पैसे के लिए मूल्य से अधिक जबरन वसूली है। सिफी की सोनिया चोपड़ा ने टिप्पणी करते हुए ढाई सितारों से सम्मानित किया गया और फिल्म की पूरी तरह से Salman Khan पर केंद्रित है। वो यह सब कर रहा है, बुद्धिमान दरारें, भव्य नृत्य, बुरे लोगों की पिटाई और लड़की के साथ रोमांस करना, यह सब उसकी विशेषता ड्रा और स्वैगर के साथ है। याहू के कुणाल गुहा फिल्मों ने फिल्म को एक सितारा दिया है और कहा है कि फिल्म समाप्त होने से इनकार करती है क्योंकि अनावश्यक भ्रम और जटिलताएं ढेर हो जाती हैं। आपको आश्चर्य होगा कि क्या इस इसे साफ करने के लिए पर्याप्त रील बाकी है। सी एन ए आईबीएन के राजीव मसंदा फिल्म को पाँच में से डेढ़ स्टार से सम्मानित किया है और ये टिप्पणी करते हुए रेडी सख्त Salman Khan और प्रशंसकों के लिए क्या कोई अन्य प्रकार है जो इस तथ्य को माफ़ करने को तैयार है कि इसे बेस्वाद बेहुदा फिल्म में कोई बात करने की साजिश है, फिर भी दो घंटे और तीस मिनट में आलस्य से सामने आता है। Salman Khan इससे बेहतर के हकदार हैं। द इंडियन एक्सप्रेस की शुभ्रा गुप्ता ने फिल्म को एक सितारा दिया है और कहा है कि इस फिल्म को वास्तव में जो मार देता है आविष्कारशील है और न ही उच्च ऊर्जा। खलीजा टाइम्स ने फिल्म को तीन सितारों से सम्मानित करते हुए टिप्पणी की है कि बज़मी की पटकथा एक तेलुगु हिट की एक शूटिंग पर्यटन सीजन के दौरान गोवा की तुलना में अधिक पात्रों को समायोजित करती है। प्रत्येक चरित्र अति पोशाक और अति शीर्ष है। हिंदुस्तान टाइम्स के मयंक शेखर ने दो सितारे दिए हैं, जिसमें कहा गया है कि Salman Khan का फिर से पिसा हुआ मसाला वांटेड दबंग अभी भी उपन्यास है। वो अपने दर्शकों को संक्षेप में नमस्ते कहने के लिए गेयटी में आ जाता है। यह एक पाप है, सांस्कृतिक अनुभव ठीक है और पूरी तरह से इसे इसके लायक है। मिस डे की शुभ्रा शेट्टी साहा ने इसे ढाई सितारों के साथ रेट करते हुए कहा है कि फिल्म के बारे में अच्छी बात है, निश्चित रूप से Salman Khan हैं, उनके प्रशंसक निराश नहीं होंगे और हाँ उन्हें देखने को मिलेगा। क्लाइमैक्स में टॉपलेस द पायनियर की शालिनी सक्सेना ने फिल्म को 10 में से 6 देते हुए कहा है कि मानो या ना मानो, लेकिन Salman Khan एक रोल पर हैं। वांटेड और दबंग जैसी फिल्मों की सफलता के बाद वो रेड्डी के साथ तैयार हैं, जिस पर उसकी मुहर है। हालांकि कहानी के बारे में कुछ भी शानदार नहीं है, यह आपको हंसाने का प्रबंधन करता है। रेडपी की प्रीति अरोड़ा ने पाँच में से दो अंक दिए हैं और कहा है कि Salman Khan को श्रद्धांजलि नहीं है, यह एक ऐसा वाहन है जो पिछले 20 वर्षों में देखे गए सर्वश्रेष्ठ Salman Khan को प्रदर्शित करता है, यह मनोरंजन करता है। अगर इस मूवी की बॉक्स ऑफिस कलेक्शन की बात की जाए तो भारत में रेडी ने बॉक्स ऑफिस पर ज़बरदस्त प्रतिक्रिया की है के साथ शुरुआत की और सिंगल स्क्रीन वाले सिनेमाई घरों में लगभग पचानवे परसेंट से 100 परसेंट ऑक्यूपेंसी की सूचना दी है, जबकि मल्टीप्लेक्स ने सत के पास समय के आधार पर 60 परसेंट से 100 परसेंट ऑक्यूपेंसी की सूचना दी। फिल्म ने अपने कारोबार के पहले दिन में 130 मिलियन यूएस 1.6 मिलियन की कमाई की। इस प्रकार दबंग के बाद पूरे भारत में दूसरा सबसे बड़ा ओपनिंग डे ग्रॉसर बन गया है। अपने कारोबार के दूसरे दिन इसे 124 मिलियन यूएस 1.6 मिलियन का संग्रह किया था। इसीलिए दो दिन की कुल कमाई दो मिलियन यूएस 3.2 मिलियन तक ले गई। फिल्म की शुरुआती सप्ताह संग्रह लगभग 423 मिलियन यूएस 5.3 मिलियन का शुद्ध संग्रह किया, जो इसे अब तक का दूसरा सबसे बड़ा ओपनिंग वीकेंड और साथ ही अब तक का सबसे बड़ा गैर हैंडल वीकेंड बना रहा है। इसे 70 मिलियन यूएस 880 हज़ार से अधिक नेट और मंगलवार को लगभग पैंसठ मिलियन यूएस इक्यासी आठ सौ दस हज़ार के साथ स्थिर संग्रह दिखाया गया, जो पहले सप्ताह के नेट को छः सौ पंचानबे मिलियन यूएस 8.7 मिलियन नेट। फिल्म ने अपने दूसरे सप्ताह में 200 मिलियन यूएस 2.5 मिलियन की कमाई की, जिससे यूएस 11 मिलियन शुद्ध। दूसरे सप्ताह में फिल्म ने 323 मिलियन यूएस 4.0 मिलियन का संग्रह किया, जिससे दो सप्ताह की कुल कमाई 1015 मिलियन यूएस 13 मिलियन हो गई। रेडी इस प्रकार घरेलू बाजारों में वन मिलियन से अधिक संग्रह करने वाली बॉलीवुड के इतिहास में पांचवें बन गए हैं। संगीत प्रीतम द्वारा रचित है, जबकि गीत अमिताभ भट्टाचार्य, आशीष पांडे, नीलेश मिश्रा और कुमार द्वारा लिखे गए हैं। इसे 25 अप्रैल 2011 को टी सीरीज के बैनर तले फिल्म सिटी गोरेगांव में लॉन्च किया गया था। एल्बम में चार मूल ट्रैक और चार रीमिक्स हैं। आर्य टू के आइटम गीत रिंग रिंगा रिंग रिंगा को इसके मूल संगीतकार देवी श्री प्रसाद द्वारा फिल्म के लिए बनाया गया था। गीत में उत्तर भारत की जन्मभूमि के अनुरूप परिवर्तन हुए एक उदाहरण रिंग रिंगा रिंग रिंगा का ढिंग चिका टिक ढिंग चिका चिक में परिवर्तन हुआ है। संगीतकार अनु मलिक ने आरोप लगाया है कि करेक्टर ढीला गाना 2001 की फिल्म अजनबी से उनकी मोहब्बत नाम है की एक आधुनिकीकृत प्रति है। उन्होंने मीडिया से कहा है कि वो संभवतः प्रीतम के खिलाफ साहित्यिक चोरी का मुकदमा दायर करेंगे। गीतकार तुर्की मोहम्मद आजम ने प्रीतम के खिलाफ एक साहित्यिक चोरी का मुकदमा दायर किया है, जिसमें दावा किया गया है कि करेक्टर ढीला के बोल उनके द्वारा 2007 में लिखे गए एक गीत कॉपी के किए गए थे। बॉम्बे हाई कोर्ट ने इस मामले को खारिज कर दिया है, यह फैसला करते हुए कि प्रीतम गीतकार नहीं हैं, इसीलिए उन्हें उत्तराधिकारी नहीं ठहराया जा सकता है। फिल्म को स्कोर संदीप शिरोडकर ने तैयार किया था। बॉलीवुड हंगामा के जोगिंदर टुटेजा ने एल्बम को पाँच में से चार स्टार स्टार दिए हैं और इसे सम्मानित करते हुए एल्बम में केवल चार गीतों की साथ बहुत अधिक पर हाथ रखने की इच्छा रखते हुए। एल्बम को अनुकूल रूप से रेट किया गया है, फिर भी जो उपलब्ध कराया गया है उसमें से काफ़ी अच्छे हैं। ढिंग चिका टिक झिंग चिका चिक और करेक्टर ढीला के साथ जश्न मनाने के सभी कारण न केवल संगीत की दृष्टि से बहुत हिट होने वाले हैं, बल्कि भारी भीड़ खींचने वाले भी हैं। दूसरी ओर मेरी अदा भी एल्बम में अच्छी विविधता जोड़ती है, हमको प्यार हुआ के साथ फिल्म रिलीज होने के बाद भांप लेने की क्षमता रखती है। रेडपी की सुकन्या वर्मा ने इसे पाँच में से ढाई स्टार देते हुए यह कहते हुए, रेडी एक गाना भरी एल्बम नहीं है, प्रत्येक के लिए एक डीजी रीमिक्स समकक्ष के बावजूद न ही यह गेम चेंजर है, फिर भी इसे कम से कम दो संभावित जन पसंदीदा मिले हैं जो इसके मूल पूरक हैं। अग्रणी आदमी के स्टाइलिश, भीड़ सुखदायक व्यक्तित्व की पेशकश करने के लिए यह रेडी के लिए स्थिर हिट और जाने के लिए पर्याप्त नहीं होना चाहिए। इंडिया वीकली के वी शिवेश कुमार ने एल्बम को पाँच में से चार स्टार दिए हैं और फिल्म फेयर के राहुल गंगवानी ने इसमें पाँच में से चार स्टार दिए हैं। शायद ही हम ऐसे संगीत एल्बमों में आते हैं जो मुख्य अभिनेता के व्यक्तित्व को पूरी तरह से व्यक्त करते हैं। अब्दुल रशीद सलीम Salman Khan उर्फ Salman Khan हिंदी फिल्मों के मशहूर अभिनेता तो हैं ही, इसके साथ साथ वे निर्माता, टेलीविज़न पर्सनालिटी और समाज सेवी भी हैं। लोग उन्हें प्यार से सल्लू भाई, भाईजान आदि नामों से पुकारते हैं। उन्होंने अपने करियर में कई छोटी बड़ी फिल्मों में काम किया है और धीरे धीरे उनके प्रशंसकों की संख्या लगातार बढ़ती गई है। उन्होंने इंडस्ट्री में अपना एक अलग मुकाम स्थापित किया है और हिंदी सिनेमा के अग्रणी अभिनेताओं में से एक हैं। Salman Khan की कुछ अनसुनी बातें जिसके बारे में हम आपको बता रहे हैं। मौजूदा समय उनकी फ़ैन फॉलोइंग का ये आलम है कि ये उनके घर के गैलेक्सी अपार्टमेंट के बाहर उनके चाहने वालों की भीड़ लगी रहती है। उनके फैंस की दीवानगी कुछ ऐसी है कि उनकी एक झलक पाने के लिए उनके प्रशंसक बेताब रहते हैं। कई बार तो ऐसा हुआ है कि Salman Khan को अपने फैंस से काफ़ी दिक्कतों का सामना भी करना पड़ा है। Times Celebs Bollywood actors index rating में वे बराबर टॉप पर रहते हैं। Salman Khan का जन्म इंदौर, मध्य प्रदेश में हुआ था। उनके पिता का नाम सलीम खान है, जो मशहूर फिल्म लेखक रह चुके हैं। उनकी मां का नाम सुशीला चरक है। उनके पिता जम्मू कश्मीर से तो वहीं उनकी मां महाराष्ट्रियन हैं। पूर्व अभिनेत्री हेलेन उनकी सौतेली मां हैं। उनके दो भाई भी हैं, जिनका नाम अरबाज खान और सुहेल खान है। अरबाज की शादी पूर्व में विजय रही और अभिनेत्री मालिका अरोड़ा खान से हुई है। Salman Khan की दो बहनें भी हैं, जिनका नाम अलवीरा और अर्पिता है। Salman Khan की पढ़ाई सिंधिया स्कूल ग्वालियर से हुई है, जहां से वे अपने भाई अरबाज खान के साथ पढ़ते थे। इसके बाद की पढ़ाई उन्होंने मुंबई के बांद्रा इलाके में स्थित Saint Xavier's high school से की है। अगर हम इनके करियर की बात करें तो Salman Khan ने अपने अभिनय करियर की शुरुआत सहायक अभिनेता के तौर पर फिल्म बीबी हो तो ऐसी से की थी। फिर मुख्य अभिनेता के तौर पर उनकी फिल्म मैंने प्यार किया थी जो सुपरहिट रही थी। उनकी फिल्म हम आपके हैं कौन सभी का दिल जीत लिया, तो वहीं फिल्म तेरे नाम में उनके अभिनय की काफ़ी प्रशंसा भी हुई है और अपने अभिनय से उन्होंने सभी को भावुक कर दिया है। इस फिल्म में Salman Khan को अपने अभिनय के सभी से लेकर उनके फैंस की दीवानगी कुछ यूँ थी। उन्होंने Salman Khan की तरह अपने बालों की स्टाइल रख ली और वो हेयर स्टाइल तेरे नाम से मशहूर हो गए। इसके बाद उन्होंने कई फिल्मों में काम किया, लेकिन पिछले कुछ वर्षों से उनके प्रशंसकों में इसीलिए भी इजाफा हुआ है कि क्योंकि उन्हें एक्शन फिल्मों में ज़्यादा पसंद किया जाता है। फिल्म वांटेड के बाद उन्होंने लगातार हिट फिल्में की झड़ी लगा दी है। अगर इनके टीवी करियर की बात करें हम तो साल 2008 में Salman Khan ने टीवी शो में 10 का दम होस्ट किया, जिसमें दर्शकों ने काफ़ी पसंद किया। जिसके बाद साल 2010 में बिग बॉस 4 होस्ट किया। बिग बॉस होस्टिंग में Salman Khan ने खूब पॉपुलर हुए थे। Salman Khan ने लगातार बिग बॉस 8, 9, 10, 11, 12, 13 सीजन में भी होस्ट किया। जब अब बिग बॉस 14 भी होस्ट करेंगे। Salman Khan की कुछ प्रसिद्ध फिल्में हैं जिनके बारे में हम आपको बता दें। मैंने प्यार किया, पत्थर के फूल, साजन, अंदाज अपना अपना, हम आपके हैं कौन, करण अर्जुन, खामोशी, जुड़वा, प्यार किया तो डरना क्या, बंधन, बीबी नंबर वन, हम दिल दे चुके सनम, हम साथ साथ हैं, दुल्हन हम ले जाएंगे, तेरे नाम, गर्व, मुझसे शादी करोगी, नो एंट्री, क्योंकि, पार्टनर, युवराज, वांटेड, दबंग, बॉडीगार्ड, एक था टाइगर, दबंग टू, किंग, बजरंगी भाईजान, टाइगर जिंदा है, रेस थ्री जैसी फिल्मों में वह इंडस्ट्री के सुपरहिट सुपरस्टार माने जाते हैं। रेडी मूवी 2011 में रिलीज हुई एक रोमांटिक कॉमेडी फिल्म है जिसका निर्देशन Anees Bazmee ने किया है। फिल्म में Salman Khan Asin मुख्य भूमिका में दिखाई दिए, तो वहीं सहायक भूमिका में परेश रावल, आर्या बब्बर, महेश मांजरेकर, अनुराधा पटेल, मनोज जोशी, प्राची पाठक, पुनीत इस्सर, शरत सक्सेना आदि मुख्य भूमिका में नजर आए थे। साथ ही फिल्म में संजय दत्त, कंगना रनौत, जरीन खान, अरबाज खान, अजय देवगन मुख्य भूमिका में नजर आए थे। इस फिल्म की कहानी साफ सुथरी पारिवारिक फिल्म है जिसे पूरे परिवार के सदस्यों के साथ देखा जा सकता है। सभी जानते हैं कि Salman Khan का पसंदीदा नाम प्रेम है और इस फिल्म में भी उन्होंने प्रेम के रूप में जिस तरह का प्यार किरदार निभाया है, दर्शकों ने उन्हें फिर से मुरीद हो गए हैं। फिल्म की कहानी पूजा और प्रेम की कहानी है। इस प्रेम कहानी में उसका पूरा परिवार प्रेम के साथ प्रेम का दिल का बेहद अच्छा इंसान है। वो अपने दोस्तों की मदद करता है, लेकिन घर वालों की नज़र में वो बिगड़ी औलाद है। पारिवारिक वाले चाहते हैं कि प्रेम के लिए किसी सुकन्या की तलाश हो जाए। इसी क्रम में पूजा प्रेम के घर आती है। पूजा प्रेम की नज़दीकियां बढ़ जाती हैं। पूरा परिवार पूजा और प्रेम को एक करना चाहता है, लेकिन यही कहानी में ट्विस्ट तब आता है जब पूजा के दो मामा जिसे आशीर्वाद से पूजा प्रेम से शादी करना चाहती है, तो कैसे प्रेम पूजा के मामाओं को ठीक करता है, पूरी कहानी इस पर आधारित है। फिल्म में बेहद हास्य संवाद, हास्य प्रस्तुति करने की कोशिश की गई है। रेडी मूवी में प्रेम Salman Khan को भागी हुई दुल्हन संजना से प्यार हो जाता है, जो पारिवारिक अतिथि के रूप में सामने आती है और अपने महान परिवार की शरण में ले लेती है। लेकिन इससे पहले कि वो उससे शादी कर सके, उसे उसकी पारिवारिक समस्याओं को सुलझाना होगा और उसके युद्धत्व बाकीले समस्याओं को सुलझाते हुए एक आदर्श हम साथ साथ हैं परिवार में बदलना होगा। एक्शन ड्रामा और कुछ लो ब्रा ह्यूमर का समय है। यह समझाना मुश्किल है कि Anees Bazmee फिल्मों को क्यों नहीं बनाते। आमतौर पर इसका कोई तर्क नहीं होता। Thank you, no problem. लेकिन फिर यह समझना आसान है कि Anees Bazmee फिल्में क्यों नहीं बनाते हैं। अति तार्किक और गैर सनसनी खोज का जश्न मनाने के लिए जो एक उच्च तनाव के एक चिकित्सीय हो सकता है। श्रोता तैयार है, दया करके एक और कारण भी है। Salman Khan ये फिल्म अभिनेता के बजाय मनोरंजन करने वाले Salman Khan के लिए एक बेजोड़ गीत है। और हाँ, उस, उस, उस स्तर पर काम करता है एक अभिनेता के वन मैन शो के लिए वापस बैठे जो स्क्रीन पर अपनी बड़ी से बड़ी छवि के बारे में अधिक से अधिक अप्राय हो जा रहा है और आपको अपनी इच्छा के लिए सभी धमाके मिलेंगे। तो आपके पास Salman Khan वह सब कुछ कर रहे हैं जो वह करना पसंद करते हैं और आप देखना पसंद करते हैं। वह चुटकुले संवादों से बात करता है, जोरदार और बहुत अच्छी तरह से कोरियोग्राफ के गीतों और नृत्यों में टूट जाता है, बेशर्म अंदाज में लड़की से रोमांस करता है जब तक वांछित होता है। अजय हिट मशीन बन जाता है, अपने लोकप्रिय पारिवारिक लड़के अवतार को कभी नहीं जाने देता। मैंने प्यार का मोल प्रेम याद रखें और लगातार इसे ऊपर से खोलकर आपको हंसाने की कोशिश करता है और हाँ, वही करता है जो उसे करना चाहिए। अपनी कमीज उतारता है, अपने पूरे परिवार की तरह से तराशे हुए शरीर को उजागर करता है और व्यर्थ पूछता है कि मज़ा आया क्या? हाँ, बहुत मज़ा आया, लेकिन केवल तभी जब आप एक नियमित दिमाग को छोड़ने वाली फिल्म के लिए जाने सभी ढोंगों को दूर कर सकें। बाकी किरदार भी पागल हैं, कई पुरुष, महिलाएं, उनके लड़के, आप उनकी गिनती खो देते हैं। मूर्खतापूर्ण बोलते हैं, कर्कश बोलते हैं, संगीत बहरे डेसिबल स्तरों पर बजता है, कैनवास और फिल्म के रंग गजब हैं और लाउड स्पीकर और आपको सोचने का मौका देने के लिए आराम करने का कोई क्षण नहीं है। श्रीनू वैतला द्वारा निर्देशित इसी नाम की 2008 की तेलुगु फिल्म की आधारित रीमेक है। इस फिल्म में लंदन ड्रीम्स के बाद Salman Khan और Asin थोटुमकल उनकी दूसरी फिल्म में एक साथ हैं। तैयार रवेव सिनेमाज और वन ऑफ एंटरटेनमेंट द्वारा वितरित किया गया था। खान ने फिल्म का वर्णन भी किया था, जबकि कहानी गोपी मोहन और कोना बेकेंट ने लिखी थी। इस फिल्म के निर्देशक हैं Anees Bazmee और इस फिल्म के लेखक हैं राजीव कौल, इकराम अख्तर, राजन अग्रवाल और इसे संपादित किया है निसार अख्तर और फरहाद साजिद ने और इसकी कहानी लिखी है गोपी मोहन और कोना बेकेंट ने और यह मूवी आधारित है श्रीनू वैतला द्वारा तैयार किया गया था। इस फिल्म को निर्मित करने वाले हैं रजत रवैल, Bhushan Kumar, नितिन मनमोहन, कृष्ण कुमार, सुहेल खान और इस फिल्म को अभिनीत किया है Asin थोटुमकल, Salman Khan और इस फिल्म का छायांकन करने वाले हैं सुनील पटेल और इस फिल्म को संपादित किया है रितेश सोनी ने और इस फिल्म में संगीत दिया है प्रीतम चक्रवर्ती ने। यह मूवी 3 जून 2011 को भारत में रिलीज हुई थी। इसकी कार्यकारी समय है 145 मिनट, देश भारत, भाषा हिंदी। अगर बजट की बात की जाए तो यह मूवी 30 करोड़ के बजट पर तैयार हुई थी। अगर इसके बॉक्स ऑफिस कलेक्शन की बात करें तो इसने बॉक्स ऑफिस पर 180 करोड़ की शुद्ध कमाई की थी। प्रधान फोटोग्राफी जून 2010 में शुरू हुई फिल्म की शूटिंग श्रीलंका, बैंकॉक और मुंबई में की गई थी। फर्स्ट लुक पोस्टर 5 अप्रैल 2011 को लॉन्च किया गया था। 3 जून 2011 को दुनिया भर में नाटकीय रूप से रिलीज किया गया था। रेडी ने एक गैर अवकाश फिल्म के लिए भी सभी रिकॉर्ड तोड़ दिए। इसने भारत में तीस रुपये की तुलना में 120 करोड़ की शुद्ध कमाई की थी। करोड़ का बजट था और आजीवन वैश्विक संग्रह 180 करोड़ था। फिल्म को आलोचकों से मिश्रित समीक्षा मिली है। इसके संगीत, हास्य और खान के प्रदर्शन के लिए प्रशंसा मिली है, लेकिन इसकी लंबाई और पटकथा के लिए आलोचना की गई है। रेडी टू नामक एक आध्यात्मिक सीक्वल की घोषणा जुलाई 2018 में की गई थी। Asin की शादी के बाद फिल्मों में संन्यास लेने के कारण यह पुष्टि हो गई है कि वो अगली कड़ी में वापसी नहीं करेंगे। तो दोस्तों, इस फिल्म की कहानी शुरू होती है फुर्तीला प्रेम अपने प्रेमी राजू के साथ अपनी सहेली खुशी को भगाने में मदद करता है। इससे उसके पिता अभिनव और कपूर नाराज हो जाते हैं। प्रेम अपने परिवार को शांत कराता है, जो एक महिला पूजा के साथ उसकी शादी तय करता है। संजाना जो अभी-अभी अपनी शादी से भागी है, प्रेम को अपने चाचा को पूजा छोड़ने के बारे में बताते हुए सुनाती है। जैसा कि कपूर परिवार अभी तक उससे नहीं मिला है, संजाना उसके रूप में पोज देती है और साथ रहती है और जल्द ही कपूरों पर जीत हासिल कर लेती है। उसके मामा अमर और सूरज उसकी शादी कराने के लिए दूल्हे की तलाश करते हैं। सूरज का बेटा आर्यन प्रेम के कारण कोमा में चला जाता है, जिसे संजाना की पहचान का पता चलता है, लेकिन वे प्यार में पड़ जाते हैं। सूरज संजाना को ले जाता है। सच्चाई के बावजूद कपूर अभी भी उससे प्रेम की पत्नी के रूप में चाहते हैं। संजाना से वादा करते हुए वो उससे शादी करने का एक रास्ता खोज लेगा। प्रेम बली के भतीजे के रूप में पेश करता है, जो एक चार्टर्ड अकाउंटेंट है, जो अमर और सूरज की सेवा करता है। जल्द ही कपूर परिवार ने चौधरी को धोखा देकर संजाना को प्रेम से शादी करा करने दिया। आर्यन ठीक हो जाता है और प्रेम के बारे में खुलासा करता है, जो तब बताता है कि कैसे संजाना की दिवंगत मां गीता उनका मिलन चाहती थी और उसकी शादी कर दी गई। अमर और सूरज को अपनी गलती का एहसास होता है और उन्हें माफ़ कर दिया जाता है। अंत में प्रेम और संजाना शादी कर लेते हैं और अपनी शादी की तस्वीर खींच लेते हैं। तो दोस्तों, इस फिल्म में किसने कौन सा रोल प्ले किया इसके बारे में भी हम आपको बताते चलें। प्रेम कपूर के रूप में Salman Khan, सुमित्रा और राम के बेटे भरत और लक्ष्मण के भतीजे खुशी का दोस्त संजाना के पति हैं। संजाना सिंह कपूर पूजा मल्होत्रा नकली के रूप में, Asin थोटुमुकल गीता की बेटी ईश्वर की पोती अमर और सूरज की भतीजी हैं। अर्जुन और आर्यन के चचेरे भाई हैं। पूजा का धोखेबाज प्रेम की पत्नी है। बलिदान भारद्वाज उर्फ बल्ली के रूप में परेश रावल जी हैं। अमर और सूरज के चार्टर्ड अकाउंटेंट की सेवा शकुंतला का पति कर रहा है। महेश मांजरेकर राम कपूर उर्फ के के मोदी के रूप में हैं। भारत भरत और लक्ष्मण के भाई सुमित्रा के पति प्रेम के पिता सुमित्रा कपूर के रूप में अनुराधा पटेल हैं। राम की पत्नी प्रेम की मां हैं। आस्था गिल के रूप में ओलिविया भार भरत कपूर उर्फ बीके मोदी के रूप में मनोज जोशी जी हैं। राम और लक्ष्मण के भाई सुमन का पति प्रेम के चाचा हैं। प्राची पाठक सुमन कपूर के रूप में भरत की पत्नी प्रेम की चाची हैं। मनोज पहावा लक्ष्मण कपूर उर्फ श्री सम्राट माथुर के रूप में हैं। राम और भरत के भाई शीला के पति प्रेम के चाचा हैं। किरण आहूजा शीला कपूर उर्फ श्रीमती यातिका माथुर लक्ष्मण की पत्नी प्रेम की चाची हैं। ईश्वर चौधरी के रूप में पुनीत ईश्वर हैं। गीता अमर और सूरज के पिता संजाना, अर्जुन और आर्यन के दादा, जूनियर अमर के परदादा हैं। सूरज चौधरी के रूप में शरद सक्सेना ईश्वर का बेटा, गीता और अमर के भाई शालिनी का पति संजाना और अर्जुन के चाचा आर्यन के पिता हैं। शालिनी चौधरी उर्फ शालू के रूप में प्रवीण देश पांडे सूरज की पत्नी संजाना और अर्जुन की मौसी आर्यन की मां हैं। अमर चौधरी के रूप में अखिलेंद्र मिश्रा ईश्वर का बेटा, गीता और सूरज के भाई राधिका के पति हैं। संजाना और आर्यन के चाचा अर्जुन के पिता जूनियर अमर के दादा हैं। राधिका चौधरी के रूप में है गार्गी पटेल, अमर की पत्नी संजाना और आर्यन की मौसी, अर्जुन की मां जूनियर अमर की दादी हैं। आर्यन चौधरी के रूप में नितिन धीर शालिनी और सूरज का बेटा है। ईश्वर का पोता गीता अमर और वीर का भतीजा संजाना और अर्जुन की चचेरी बहन है। आर्य बब्बर वीरचंद्र त्यागी के रूप में शालिनी की बहन का पति आर्यन के चाचा हैं। आयशा चौधरी के रूप में ईवा ग्रोवर हैं। अर्जुन की पत्नी जूनियर अमर की मां हैं। अमर चौधरी उर्फ छोटा अमर के रूप में मोहित बघेल हैं। आयशा और अर्जुन का बेटा राधिका और अमर का पोता ईश्वर के पपोत्र हैं। जसविंदर गार्डनर शकुंतला भरद्वाज उर्फ शकू के रूप में बलिदान की पत्नी हैं। लहरी के रूप में सुदेश लहरी हैं। अरुण बली गुरुजी के रूप में हैं। छोटे गुरुजी के रूप में हेमंत पांडे हैं। अभिनव पाठक के रूप में मिथिलेश चतुर्वेदी और खुशी के पिता हैं। अमृता रायचंद पूजा मल्होत्रा के रूप में हैं। शालिनी साहुता नैना परोजकर के रूप में कपूर की नौकरानी हैं। कुब्रा सैद सुनैना सेठी के रूप में कपूर की नौकरानी हैं। युवराज मेहरा के रूप में राजीव काचरू राधिका की बहन के पति अर्जुन के चाचा हैं। किरण चौकसी के रूप में कंगना रानौत गौरव की प्रेमिका और प्रेमी हैं। खुशी पाठक सोनकर के रूप में जरी खान अभिनव की एक बेटी, प्रेम का दोस्त गौरव की पूर्व मंगेतर राजू की पत्नी हैं। गौरव किर्लोस्कर के रूप में अरबाज खान किरण की प्रेमी और प्रेमी खुशी की पूर्व मंगेतर हैं। राजकुमार सोनकर उर्फ राजू के रूप में अजय देवगन खुशी के पति हैं। ताराचंद्र अग्रवाल के रूप में संजय दत्त विवाह रजिस्ट्रार तलाक वकील हैं।
इस फिल्म की शूटिंग पहले मॉरिशस में होनी थी, हालांकि Salman Khan के अनुरोध पर स्थान बदलकर श्रीलंका कर दिया गया था। Salman Khan ने श्रीलंका को भारत से निकटता और भारतीय प्रस्तुतियों के लिए इसे उपयुक्त परिदृश्य के रूप में चुनने के अपने निर्णय का वर्णन किया। शूटिंग 20 जून 2010 को कोलंबो में शुरू हुई थी। शूटिंग का पहला शेड्यूल कोलंबो और पड़ोसी बेटोटा के स्थानों पर 27 दिनों से अधिक समय तक चला था। इस दौरान लगभग 40 परसेंट फिल्मांकन पूरा हो गया था। शूटिंग का दूसरा शेड्यूल अक्टूबर 2010 में शुरू होने वाला था, लेकिन Salman Khan की आंखों की समस्याओं के कारण इसमें देरी हुई। मुख्य अभिनेता ने Anees Bazmee से तब तक शूटिंग में देरी करने का अनुरोध किया जब तक कि उनकी हालत में सुधार नहीं हो जाता है। मुंबई में 3 नवंबर 2010 से फिर से शूटिंग शुरू हुई। तैयार के हिस्से मुंबई के फिल्म सिटी और मुंबई के उत्तर में मध्य द्वीप में चेरिश स्टूडियो में शूट किया गया था। शूटिंग का अंतिम शेड्यूल फरवरी 2011 में बैंकॉक में शुरू हुआ था। रिपोर्टों के अनुसार अभिनेता अजय देवगन, संजय दत्त और कंगना रनौत, जो डेविड धवन की फिल्म की शूटिंग के लिए बैंकॉक में थे, राज कलश को Salman Khan ने फिल्म का हिस्सा बनने के लिए बुलाया था। तीनों ने कैमियो अपीयरेंस करते हुए एक दिन के लिए शूटिंग की। अरबाज खान और जरी खान ने भी फिल्म में छोटे कैमियो के लिए शूटिंग करने की पुष्टि की थी। शूटिंग का अंतिम शेड्यूल मार्च 2011 में पूरा हुआ। रेडी के दो गाने करेक्टर ढीला और ढिंग चिका टिक ढिंग चिका टिक, जिन्हें बैंकॉक में फिल्माया गया था, मुंबई के फिल्म सिटी स्टूडियो में फिर से शूट किया गया था। निर्माता Bhushan Kumar के अनुसार पूरी प्रोडक्शन टीम को लगा कि दृश्य गाने के अनुकूल नहीं हैं। गीत करेक्टर ढीला, जिसमें Salman Khan और जरी खान एक कैमियो उपस्थिति में हैं, अनुभवी अभिनेता राज कपूर, दिलीप कुमार और धर्मेंद्र को श्रद्धांजलि दी है। इस फिल्म की रिलीज की तारीख पहले 27 मई को निर्धारित की गई थी, लेकिन बाद में इसे 3 जून तक बढ़ा दिया गया था। कई मल्टीप्लेक्सों में 29 मई में रिलीज के पाँच दिन पहले को अग्रिम बुकिंग खोली गई। यह कम से कम एक हज़ार यूएफओ डिजिटल प्रिंटरों और लगभग 1900 प्रिंटरों पर रिलीज होने वाली पहली भारतीय फिल्म बन गई। सिंगल स्क्रीन पर अग्रिम दबंग से मेल खाता था और यहाँ तक कि इसे कई जगहों पर बेहतर भी किया गया है। विश्व प्रीमियम ने 1 जून 2011 को दुबई के ग्रैंड सिनेप्लेक्स में हुआ था।
इस फिल्म को आलोचकों से मिश्रित समीक्षा मिली। The times of India के निकहत काज़मी ने इसे पाँच में से तीन स्टार देते हुए कहा कि यह फिल्म अभिनेता के बजाय मनोरंजन करने वाली Salman Khan के लिए एक बेजोड़ गीत है और हाँ, यह उस स्तर पर काम करती है। बॉलीवुड हंगामा के तरण आदर्श ने फिल्म को पाँच में से चार पुरस्कार देते हुए कहा, कुल मिलाकर रेडी सख्ती से जनता के लिए और उन लोगों के लिए है जो आमतौर पर मसाला मनोरंजन पसंद करते हैं। फिल्म सुपर संगीत करेक्टर ढीला के साथ खुद को गौरवान्वित करती है और ढिंग चिका टिक ढिंग चिका चिक परिहास और नौटंकी बहुत और निश्चित रूप से Salman Khan जनता के प्रिय और इस फिल्म के मुख्य धारा फिल्मफेयर पाँच में से चार सितारों को भी सम्मानित किया है। जबकि टिप्पणी करते हुए जब Salman Khan या रजनीकांत की फिल्म की बात आती है तो उस उनका प्रदर्शन महत्वपूर्ण नहीं होता। जब Salman Khan या रजनीकांत की फिल्म की बात आती है तो उनका प्रदर्शन महत्वपूर्ण नहीं होता, यह दर्शकों का प्रदर्शन है जो मायने रखता है। इसे साढ़े तीन स्टार की रेटिंग दी और कहा, रेडी बॉक्स ऑफिस पर अच्छा स्कोर करेगी। एक शानदार शुरुआत, सुपरहिट संगीत, Salman Khan और एक अच्छे मनोरंजन के लिए धन्यवाद खुराक है। एनडीटीवी मूवी की अनुपमा चोपड़ा ने टिप्पणी करते हुए दो सितारों को सम्मानित किया, शुक्र है कि रेडी उसी आत्मा चूसने वाली श्रेणी में है जैसे कि निर्देशक Anees Bazmee की पहली फिल्म थैंक यू और नो प्रॉब्लम, लेकिन यह अभी भी उनके विशेष ब्रांड में बहुत अधिक है। ब्रेन डेड हंसी मजाक के लिए कुछ भी। रेडिफ़ डॉट कॉम के राजा सेन ने फिल्म को यह कहते हुए डेढ़ स्टार से सम्मानित किया है कि रेडी कोई मतलब निकालने की कोशिश भी नहीं करता और इसीलिए सपाट हो जाता है। केवल यह पैसे के लिए मूल्य से अधिक जबरन वसूली है। सिफी की सोनिया चोपड़ा ने टिप्पणी करते हुए ढाई सितारों से सम्मानित किया गया और फिल्म की पूरी तरह से Salman Khan पर केंद्रित है। वो यह सब कर रहा है, बुद्धिमान दरारें, भव्य नृत्य, बुरे लोगों की पिटाई और लड़की के साथ रोमांस करना, यह सब उसकी विशेषता ड्रा और स्वैगर के साथ है। याहू के कुणाल गुहा फिल्मों ने फिल्म को एक सितारा दिया है और कहा है कि फिल्म समाप्त होने से इनकार करती है क्योंकि अनावश्यक भ्रम और जटिलताएं ढेर हो जाती हैं। आपको आश्चर्य होगा कि क्या इस, इसे साफ करने के लिए पर्याप्त रील बाकी है। C N A I B N के राजीव मसंदा फिल्म को पाँच में से डेढ़ स्टार से सम्मानित किया है और ये टिप्पणी करते हुए रेडी सख्त Salman Khan और प्रशंसकों के लिए क्या कोई अन्य प्रकार है जो इस तथ्य को माफ़ करने को तैयार है कि इसे बेस्वाद बेहुदा फिल्म में कोई बात करने की साजिश है, फिर भी दो घंटे और तीस मिनट में आलस्य से सामने आता है। Salman Khan इससे बेहतर के हकदार हैं। द इंडियन एक्सप्रेस की शुभ्रा गुप्ता ने फिल्म को एक सितारा दिया है और कहा है कि इस फिल्म को वास्तव में जो मार देता है आविष्कारशील है और न ही उच्च ऊर्जा। खलीजा टाइम्स ने फिल्म को तीन सितारों से सम्मानित करते हुए टिप्पणी की है कि बज़मी की पटकथा एक तेलुगु हिट की एक शूटिंग पर्यटन सीजन के दौरान गोवा की तुलना में अधिक पात्रों को समायोजित करती है। प्रत्येक चरित्र अति पोशाक और अति शीर्ष है। हिंदुस्तान टाइम्स के मयंक शेखर ने दो सितारे दिए हैं, जिसमें कहा गया है कि Salman Khan का फिर से पिसा हुआ मसाला वांटेड दबंग अभी भी उपन्यास है। वो अपने दर्शकों को संक्षेप में नमस्ते कहने के लिए गेयटी में आ जाता है। यह एक पाप है, सांस्कृतिक अनुभव ठीक है और पूरी तरह से इसे इसके लायक है। मिस डे की शुभ्रा शेट्टी साहा ने इसे ढाई सितारों के साथ रेट करते हुए कहा है कि फिल्म के बारे में अच्छी बात है, निश्चित रूप से Salman Khan हैं, उनके प्रशंसक निराश नहीं होंगे और हाँ उन्हें देखने को मिलेगा। क्लाइमैक्स में टॉपलेस द पायनियर की शालिनी सक्सेना ने फिल्म को 10 में से 6 देते हुए कहा है कि मानो या ना मानो, लेकिन Salman Khan एक रोल पर हैं। वांटेड और दबंग जैसी फिल्मों की सफलता के बाद वो रेड्डी के साथ तैयार हैं, जिस पर उसकी मुहर है। हालांकि कहानी के बारे में कुछ भी शानदार नहीं है, ये आपको हंसाने का प्रबंधन करता है। रेडपी की प्रीति अरोड़ा ने पाँच में से दो अंक दिए हैं और कहा है कि Salman Khan को श्रद्धांजलि नहीं है, यह एक ऐसा वाहन है जो पिछले 20 वर्षों में देखे गए सर्वश्रेष्ठ Salman Khan को प्रदर्शित करता है, यह मनोरंजन करता है। अगर इस मूवी की बॉक्स ऑफिस कलेक्शन की बात की जाए तो भारत में रेडी ने बॉक्स ऑफिस पर ज़बरदस्त प्रतिक्रिया की है के साथ शुरुआत की और सिंगल स्क्रीन वाले सिनेमाई घरों में लगभग पचानवे परसेंट से सौ परसेंट ऑक्यूपेंसी की सूचना दी है, जबकि मल्टीप्लेक्स ने सत के पास समय के आधार पर साठ परसेंट से सौ परसेंट ऑक्यूपेंसी की सूचना दी। फिल्म ने अपने कारोबार के पहले दिन में 130 मिलियन यूएस 1.6 मिलियन की कमाई की। इस प्रकार दबंग के बाद पूरे भारत में दूसरा सबसे बड़ा ओपनिंग डे ग्रॉसर बन गया है। अपने कारोबार के दूसरे दिन इसे 124 मिलियन यूएस 1.6 मिलियन का संग्रह किया था। इसीलिए दो दिन की कुल कमाई दो सौ चौवन मिलियन यूएस 3.2 मिलियन तक ले गई। फिल्म की शुरुआती सप्ताह संग्रह लगभग 423 मिलियन यूएस 5.3 मिलियन का शुद्ध संग्रह किया, जो इसे अब तक का दूसरा सबसे बड़ा ओपनिंग वीकेंड और साथ ही अब तक का सबसे बड़ा गैर हैंडल वीकेंड बना रहा है। इसे 70 मिलियन यूएस 880 हज़ार से अधिक नेट और मंगलवार को लगभग पैंसठ मिलियन यूएस इक्यासी आठ सौ दस हज़ार के साथ स्थिर संग्रह दिखाया गया, जो पहले सप्ताह के नेट को छः सौ पंचानबे मिलियन यूएस 8.7 मिलियन नेट। फिल्म ने अपने दूसरे सप्ताह में 200 मिलियन यूएस 2.5 मिलियन की कमाई की, जिससे यूएस 11 मिलियन शुद्ध। दूसरे सप्ताह में फिल्म ने 323 मिलियन यूएस 4.0 मिलियन का संग्रह किया, जिससे दो सप्ताह की कुल कमाई 1015 मिलियन यूएस 13 मिलियन हो गई। रेडी इस प्रकार घरेलू बाजारों में वन मिलियन से अधिक संग्रह करने वाली बॉलीवुड के इतिहास में पांचवें बन गए हैं। रेडी मूवी का संगीत प्रीतम द्वारा रचित है, जबकि गीत अमिताभ भट्टाचार्य, आशीष पांडे, नीलेश मिश्रा और कुमार द्वारा लिखे गए हैं। इसे 25 अप्रैल 2011 को टी सीरीज के बैनर तले फिल्म सिटी गोरेगांव में लॉन्च किया गया था। एल्बम में चार मूल ट्रैक और चार रीमिक्स हैं। आर्य टू के आइटम गीत रिंग रिंगा रिंग रिंगा को इसके मूल संगीतकार देवी श्री प्रसाद द्वारा फिल्म के लिए बनाया गया था। गीत में उत्तर भारत की जन्मभूमि के अनुरूप परिवर्तन हुए एक उदाहरण रिंग रिंगा रिंग रिंगा का ढिंग चिका टिक ढिंग चिका चिक में परिवर्तन हुआ है। संगीतकार अनु मलिक ने आरोप लगाया है कि करेक्टर ढीला गाना 2001 की फिल्म अजनबी से उनकी मोहब्बत नाम है की एक आधुनिकीकृत प्रति है। उन्होंने मीडिया से कहा है कि वो संभवतः प्रीतम के खिलाफ साहित्यिक चोरी का मुकदमा दायर करेंगे। गीतकार तुर्की मोहम्मद आजम ने प्रीतम के खिलाफ एक साहित्यिक चोरी का मुकदमा दायर किया है, जिसमें दावा किया गया है कि करेक्टर ढीला के बोल उनके द्वारा 2007 में लिखे गए एक गीत कॉपी के किए गए थे। बॉम्बे हाई कोर्ट ने इस मामले को खारिज कर दिया है, यह फैसला करते हुए कि प्रीतम गीतकार नहीं हैं, इसीलिए उन्हें उत्तराधिकारी नहीं ठहराया जा सकता है। फिल्म को स्कोर संदीप शिरोडकर ने तैयार किया था। बॉलीवुड हंगामा के जोगिंदर टुटेजा ने एल्बम को पाँच में से चार स्टार स्टार दिए हैं और इसे सम्मानित करते हुए एल्बम में केवल चार गीतों के साथ बहुत अधिक पर हाथ रखने की इच्छा रखते हुए एल्बम को अनुकूल रूप से रेट किया गया है, फिर भी जो उपलब्ध कराया गया है उसमें से काफ़ी अच्छे हैं। ढिंग चिका टिक झिंग चिका चिक और करेक्टर ढीला के साथ जश्न मनाने के सभी कारण न केवल संगीत की दृष्टि से बहुत हिट होने वाले हैं, बल्कि भारी भीड़ खींचने वाले भी हैं। दूसरी ओर मेरी अदा भी अच्छी विविधता जोड़ती है, हमको प्यार हुआ के साथ फिल्म रिलीज होने के बाद भांप लेने की क्षमता रखती है। रेडपी की सुकन्या वर्मा ने इसे पाँच में से ढाई स्टार देते हुए यह कहते हुए रेडी एक गाना भरी एल्बम नहीं है, प्रत्येक के लिए एक डीजी रीमिक्स समकक्ष के बावजूद न ही यह गेम चेंजर है, फिर भी इसे कम से कम दो संभावित जन पसंदीदा मिले हैं जो इसके मूल पूरक हैं। अग्रणी आदमी के स्टाइलिश, भीड़ सुखदायक व्यक्तित्व की पेशकश करने के लिए यह रेडी के लिए स्थिर हिट और जाने के लिए पर्याप्त नहीं होना चाहिए। इंडिया वीकली के वी शिवेश कुमार ने एल्बम को पाँच में से चार स्टार दिए हैं और फिल्म फेयर के राहुल गंगवानी ने इसमें पाँच में से चार स्टार दिए हैं। शायद ही हम ऐसे संगीत एल्बमों में आते हैं जो मुख्य अभिनेता के व्यक्तित्व को पूरी तरह से व्यक्त करते हैं। अब्दुल रशीद सलीम Salman Khan उर्फ Salman Khan हिंदी फिल्मों के मशहूर अभिनेता तो हैं ही, इसके साथ साथ वे निर्माता, टेलीविज़न पर्सनालिटी और समाज सेवी भी हैं। लोग उन्हें प्यार से सल्लू भाई, भाईजान आदि नामों से पुकारते हैं। उन्होंने अपने करियर में कई छोटी बड़ी फिल्मों में काम किया है और धीरे धीरे उनके प्रशंसकों की संख्या लगातार बढ़ती गई है। उन्होंने इंडस्ट्री में अपना एक अलग मुकाम स्थापित किया है और हिंदी सिनेमा के अग्रणी अभिनेताओं में से एक हैं। Salman Khan की कुछ अनसुनी बातें जिसके बारे में हम आपको बता रहे हैं। मौजूदा समय उनकी फ़ैन फॉलोइंग का ये आलम है कि ये उनके घर के गैलेक्सी अपार्टमेंट के बाहर उनके चाहने वालों की भीड़ लगी रहती है। उनके फैंस की दीवानगी कुछ ऐसी है कि उनकी एक झलक पाने के लिए उनके प्रशंसक बेताब रहते हैं। कई बार तो ऐसा हुआ है कि Salman Khan को अपने फैंस से काफ़ी दिक्कतों का सामना भी करना पड़ा है। Times Celebs Bollywood actors index rating में वे बराबर टॉप पर रहते हैं। Salman Khan का जन्म इंदौर, मध्य प्रदेश में हुआ था। उनके पिता का नाम सलीम खान है, जो मशहूर फिल्म लेखक रह चुके हैं। उनकी मां का नाम सुशीला चरक है। उनके पिता जम्मू कश्मीर से तो वहीं उनकी मां महाराष्ट्रियन हैं। पूर्व अभिनेत्री हेलेन उनकी सौतेली मां हैं। उनके दो भाई भी हैं, जिनका नाम अरबाज खान और सुहेल खान है। अरबाज की शादी पूर्व में विजय रही और अभिनेत्री मलाइका अरोड़ा खान से हुई है। Salman Khan की दो बहनें भी हैं, जिनका नाम अलवीरा और अर्पिता है। Salman Khan की पढ़ाई सिंधिया स्कूल ग्वालियर से हुई है, जहां से वे अपने भाई अरबाज खान के साथ पढ़ते थे। इसके बाद की पढ़ाई उन्होंने मुंबई के बांद्रा इलाके में स्थित सेंट जॉन हाई स्कूल से की है। अगर हम इनके करियर की बात करें तो Salman Khan ने अपने अभिनय करियर की शुरुआत सहायक अभिनेता के तौर पर फिल्म बीबी हो तो ऐसी से की थी। फिर मुख्य अभिनेता के तौर पर उनकी फिल्म मैंने प्यार किया थी, जो सुपरहिट रही थी। उनकी फिल्म हम आपके हैं कौन सभी का दिल जीत लिया, तो वहीं फिल्म तेरे नाम में उनके अभिनय की काफ़ी प्रशंसा भी हुई है और अपने अभिनय से उन्होंने सभी को भावुक कर दिया है। इस फिल्म में Salman Khan को अपने अभिनय के सभी से लेकर उनके फैंस की दीवानगी कुछ यूं थी। उन्होंने Salman Khan की तरह अपने बालों की स्टाइल रख ली और वो हेयर स्टाइल तेरे नाम से मशहूर हो गए। इसके बाद उन्होंने कई फिल्मों में काम किया, लेकिन पिछले कुछ वर्षों से उनके प्रशंसकों में इसीलिए भी इजाफा हुआ है कि क्योंकि उन्हें एक्शन फिल्मों में ज़्यादा पसंद किया जाता है। फिल्म वांटेड के बाद उन्होंने लगातार हिट फिल्में की झड़ी लगा दी है। अगर इनके टीवी करियर की बात करें हम तो साल 2008 में Salman Khan ने टीवी शो में 10 का दम होस्ट किया, जिसमें दर्शकों ने काफ़ी पसंद किया। जिसके बाद साल 2010 में बिग बॉस 4 होस्ट किया। बिग बॉस होस्टिंग में Salman Khan ने खूब पॉपुलर हुए थे। Salman Khan ने लगातार बिग बॉस एट नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह सीजन में भी होस्ट किया। जब अब बिग बॉस चौदह भी होस्ट करेंगे। Salman Khan की कुछ प्रसिद्ध फिल्में हैं जिनके बारे में हम आपको बता दें। मैंने प्यार किया, पत्थर के फूल, साजन, अंदाज अपना अपना, हम आपके हैं कौन, करण अर्जुन, खामोशी, जुड़वा, प्यार किया तो डरना क्या, बंधन, बीबी नंबर वन, हम दिल दे चुके सनम, हम साथ साथ हैं, दुल्हन हम ले जाएंगे, तेरे नाम, गर्व, मुझसे शादी करोगी, नो एंट्री, क्योंकि, partner, Yuvraj, wanted, Dabangg, bodyguard, Ek Tha tiger, Dabangg two, king, Bajrangi Bhaijaan, tiger Zinda Hai, race three जैसी फिल्मों में वह इंडस्ट्री के सुपरहिट सुपरस्टार माने जाते हैं। रेडी मूवी 2011 में रिलीज हुई एक रोमांटिक कॉमेडी फिल्म है, जिसका निर्देशन Anees Bazmee ने किया है। फिल्म में Salman Khan Asin मुख्य भूमिका में दिखाई दिए, तो वहीं सहायक भूमिका में परेश रावल, आर्या बब्बर, महेश मांजरेकर, अनुराधा पटेल, मनोज जोशी, प्राची पाठक, पुनीत इस्सर, शरत सक्सेना, आदि मुख्य भूमिका में नजर आए थे। साथ ही फिल्म में संजय दत्त, कंगना रनौत, जरीन खान, अरबाज खान, अजय देवगन मुख्य भूमिका में नजर आए थे। इस फिल्म की कहानी साफ सुथरी पारिवारिक फिल्म है, जिसे पूरे परिवार के सदस्यों के साथ देखा जा सकता है। सभी जानते हैं कि Salman Khan का पसंदीदा नाम प्रेम है और इस फिल्म में भी उन्होंने प्रेम के रूप में जिस तरह का प्यार किरदार निभाया है, दर्शकों ने उन्हें फिर से मुरीद हो गए हैं। फिल्म की कहानी पूजा और प्रेम की कहानी है। इस प्रेम कहानी में उसका पूरा परिवार प्रेम के साथ, प्रेम का दिल का बेहद अच्छा इंसान है। वो अपने दोस्तों की मदद करता है, लेकिन घर वालों की नज़र में वो बिगड़ी औलाद है। पारिवारिक वाले चाहते हैं कि प्रेम के लिए किसी सुकन्या की तलाश हो जाए। इसी क्रम में पूजा प्रेम के घर आती है। पूजा प्रेम की नज़दीकियां बढ़ जाती हैं। पूरा परिवार पूजा और प्रेम को एक करना चाहता है, लेकिन यही कहानी में ट्विस्ट तब आता है जब पूजा के दो मामा जिसे आशीर्वाद से पूजा प्रेम से शादी करना चाहती है, तो कैसे प्रेम पूजा के मामाओं को ठीक करता है, पूरी कहानी इस पर आधारित है। फिल्म में बेहद हास्य संवाद, हास्य प्रस्तुति करने की कोशिश की गई है। रेडी मूवी में प्रेम Salman Khan को भागी हुई दुल्हन संजना से प्यार हो जाता है, जो पारिवारिक अतिथि के रूप में सामने आती है और अपने महान परिवार की शरण में ले लेती है। लेकिन इससे पहले कि वो उससे शादी कर सके, उसे उसकी पारिवारिक समस्याओं को सुलझाना होगा और उसके युद्धत्व बाकीले समस्याओं को सुलझाते हुए एक आदर्श हम साथ साथ हैं परिवार में बदलना होगा। एक्शन ड्रामा और कुछ लो ब्रा ह्यूमर का समय है। यह समझाना मुश्किल है कि Anees Bazmee फिल्मों को क्यों नहीं बनाते। आमतौर पर इसका कोई तर्क नहीं होता। Thank you, no problem. लेकिन फिर यह समझना आसान है कि Anees Bazmee फिल्में क्यों नहीं बनाते हैं। अति तार्किक और गैर सनसनीखेज का जश्न मनाने के लिए जो एक उच्च तनाव के एक चिकित्सीय हो सकता है। श्रोता तैयार है, दया करके। एक और कारण भी है। Salman Khan ये फिल्म अभिनेता के बजाय मनोरंजन करने वाले Salman Khan के लिए एक बेजोड़ गीत है। और हाँ, उस, उस, उस स्तर पर काम करता है एक अभिनेता के वन मैन शो के लिए वापस बैठे जो स्क्रीन पर अपनी बड़ी से बड़ी छवि के बारे में अधिक से अधिक अप्रिय हो जा रहा है और आपको अपनी इच्छा के लिए सभी धमाके मिलेंगे। तो आपके पास Salman Khan वह सब कुछ कर रहे हैं जो वह करना पसंद करते हैं और आप देखना पसंद करते हैं। वह चुटकुले संवादों से बात करता है, जोरदार और बहुत अच्छी तरह से कोरियोग्राफ के गीतों और नृत्यों में टूट जाता है, बेशर्म अंदाज में लड़की से रोमांस करता है जब तक वांछित होता है। अजय हिट मशीन बन जाता है। अपने लोकप्रिय पारिवारिक लड़के अवतार को कभी नहीं जाने देता। मैंने प्यार का मूल प्रेम याद रखें और लगातार इसे ऊपर से खोलकर आपको हंसाने की कोशिश करता है और हाँ वही करता है जो उसे करना चाहिए। अपनी कमीज उतारता है, अपने पूरे परिवार की तरह से तराशे हुए शरीर को उजागर करता है और व्यर्थ पूछता है कि मज़ा आया क्या? हाँ, बहुत मज़ा आया, लेकिन केवल तभी जब आप एक नियमित दिमाग को छोड़ने वाली फिल्म के लिए जाने सभी ढोंगों को दूर कर सकें। बाकी किरदार भी पागल हैं, कई पुरुष, महिलाएं, उनके लड़के, आप उनकी गिनती खो देते हैं। मूर्खतापूर्ण बोलते हैं, कर्कश बोलते हैं, संगीत बहरे डेसिबल स्तरों पर बजता है, कैनवास और फिल्म के रंग गजब हैं और लाउड स्पीकर और आपको सोचने का मौका देने के लिए आराम करने का कोई क्षण नहीं है। और इरोज इंटरनेशनल। यह फिल्म श्रीनू वैतला द्वारा निर्देशित इसी नाम की 2008 की तेलुगु फिल्म की आधारित रीमेक है। इस फिल्म में लंदन ड्रीम्स के बाद Salman Khan और Asin थोटुमकल उनकी दूसरी फिल्म में एक साथ हैं। तैयार रवेव सिनेमाज और वन ऑफ एंटरटेनमेंट द्वारा वितरित किया गया था। खान ने फिल्म का वर्णन भी किया था, जबकि कहानी गोपी मोहन और कोना बेकेंट ने लिखी थी। इस फिल्म के निर्देशक हैं Anees Bazmee और इस फिल्म के लेखक हैं राजीव कौल, इकराम अख्तर, राजन अग्रवाल और इसे संपादित किया है निसार अख्तर और फरहाद साजिद ने और इसकी कहानी लिखी है गोपी मोहन और कोना बेकेंट ने और यह मूवी आधारित है श्रीनू वैतला द्वारा तैयार किया गया था। इस फिल्म को निर्मित करने वाले हैं रजत रवैल, Bhushan Kumar, नितिन मनमोहन, कृष्ण कुमार, सुहेल खान और इस फिल्म को अभिनीत किया है Asin थोटुमकल, Salman Khan और इस फिल्म का छायांकन करने वाले हैं सुनील पटेल और इस फिल्म को संपादित किया है रितेश सोनी ने और इस फिल्म में संगीत दिया है प्रीतम चक्रवर्ती ने। यह मूवी 3 जून 2011 को भारत में रिलीज हुई थी। इसकी कार्यकारी समय है 145 मिनट, देश भारत, भाषा हिंदी। अगर बजट की बात की जाए तो यह मूवी 30 करोड़ के बजट पर तैयार हुई थी। अगर इसके बॉक्स ऑफिस कलेक्शन की बात करें तो इसने बॉक्स ऑफिस पर 180 करोड़ की शुद्ध कमाई की थी। प्रधान फोटोग्राफी जून 2010 में शुरू हुई फिल्म की शूटिंग श्रीलंका, बैंकॉक और मुंबई में की गई थी। फर्स्ट लुक पोस्टर 5 अप्रैल 2011 को लॉन्च किया गया था। 3 जून 2011 को दुनिया भर में नाटकीय रूप से रिलीज किया गया था। रेड्डी ने एक गैर अवकाश फिल्म के लिए भी सभी रिकॉर्ड तोड़ दिए। इसने भारत में तीस रुपये की तुलना में 120 करोड़ की शुद्ध कमाई की थी। करोड़ का बजट था और आजीवन वैश्विक संग्रह 180 करोड़ था। फिल्म को आलोचकों से मिश्रित समीक्षा मिली है। इसके संगीत, हास्य और खान के प्रदर्शन के लिए प्रशंसा मिली है, लेकिन इसकी लंबाई और पटकथा के लिए आलोचना की गई है। रेडी टू नामक एक आध्यात्मिक सीक्वल की घोषणा जुलाई 2018 में की गई थी। Asin की शादी के बाद फिल्मों में संन्यास लेने के कारण यह पुष्टि हो गई है कि वो अगली कड़ी में वापसी नहीं करेंगे। तो दोस्तों, इस फिल्म की कहानी शुरू होती है। फुर्तीला प्रेम अपने प्रेमी राजू के साथ अपनी सहेली खुशी को भगाने में मदद करता है। इससे उसके पिता अभिनव और कपूर नाराज हो जाते हैं। प्रेम अपने परिवार को शांत कराता है, जो एक महिला पूजा के साथ उसकी शादी तय करता है। संजाना, जो अभी-अभी अपनी शादी से भागी है, प्रेम को अपने चाचा को पूजा छोड़ने के बारे में बताते हुए सुनाती है। जैसा कि कपूर परिवार अभी तक उससे नहीं मिला है, संजाना उसके रूप में पोज देती है और साथ रहती है और जल्द ही कपूरों पर जीत हासिल कर लेती है। उसके मामा अमर और सूरज उसकी शादी कराने के लिए दूल्हे की तलाश करते हैं। सूरज का बेटा आर्यन प्रेम के कारण कोमा में चला जाता है, जिसे संजाना की पहचान का पता चलता है, लेकिन वे प्यार में पड़ जाते हैं। सूरज संजाना को ले जाता है। सच्चाई के बावजूद कपूर अभी भी उससे प्रेम की पत्नी के रूप में चाहते हैं। संजाना से वादा करते हुए वो उससे शादी करने का एक रास्ता खोज लेगा। प्रेम बली के भतीजे के रूप में पेश करता है, जो एक चार्टर्ड अकाउंटेंट है, जो अमर और सूरज की सेवा करता है। जल्द ही कपूर परिवार ने चौधरी को धोखा देकर संजाना को प्रेम से शादी करा करने दिया। आर्यन ठीक हो जाता है और प्रेम के बारे में खुलासा करता है, जो तब बताता है कि कैसे संजाना की दिवंगत मां गीता उनका मिलन चाहती थी और उसकी शादी कर दी गई। अमर और सूरज को अपनी गलती का एहसास होता है और उन्हें माफ़ कर दिया जाता है। अंत में प्रेम और संजाना शादी कर लेते हैं और अपनी शादी की तस्वीर खींच लेते हैं। तो दोस्तों, इस फिल्म में किसने कौन सा रोल प्ले किया, इसके बारे में भी हम आपको बताते चलें। प्रेम कपूर के रूप में Salman Khan, सुमित्रा और राम के बेटे भरत और लक्ष्मण के भतीजे खुशी का दोस्त संजाना के पति हैं। संजाना सिंह कपूर पूजा मल्होत्रा नकली के रूप में, Asin थोटुमुकल गीता की बेटी ईश्वर की पोती अमर और सूरज की भतीजी हैं। अर्जुन और आर्यन के चचेरे भाई हैं। पूजा का धोखेबाज प्रेम की पत्नी है। बलिदान भारद्वाज उर्फ बल्ली के रूप में परेश रावल जी हैं। अमर और सूरज के चार्टर्ड अकाउंटेंट की सेवा शकुंतला का पति कर रहा है। महेश मांजरेकर राम कपूर उर्फ के के मोदी के रूप में हैं। भारत भरत और लक्ष्मण के भाई सुमित्रा के पति प्रेम के पिता सुमित्रा कपूर के रूप में अनुराधा पटेल हैं। राम की पत्नी प्रेम की मां हैं। आस्था गिल के रूप में ओलिविया भार भरत कपूर उर्फ बी के मोदी के रूप में मनोज जोशी जी हैं। राम और लक्ष्मण के भाई सुमन का पति प्रेम के चाचा हैं। प्राची पाठक सुमन कपूर के रूप में भरत की पत्नी प्रेम की चाची हैं। मनोज पहावा लक्ष्मण कपूर उर्फ श्री सम्राट माथुर के रूप में हैं। राम और भरत के भाई शीला के पति प्रेम के चाचा हैं। किरण आहूजा शीला कपूर उर्फ श्रीमती यातिका माथुर लक्ष्मण की पत्नी प्रेम की चाची हैं। ईश्वर चौधरी के रूप में पुनीत ईश्वर हैं। गीता अमर और सूरज के पिता संजाना अर्जुन और आर्यन के दादा जूनियर अमर के परदादा हैं। सूरज चौधरी के रूप में शरद सक्सेना ईश्वर का बेटा गीता और अमर के भाई शालिनी का पति संजाना और अर्जुन के चाचा आर्यन के पिता हैं। शालिनी चौधरी उर्फ शालू के रूप में प्रवीण देश पांडे सूरज की पत्नी संजाना और अर्जुन की मौसी आर्यन की मां हैं। अमर चौधरी के रूप में अखिलेंद्र मिश्रा ईश्वर का बेटा गीता और सूरज के भाई राधिका के पति हैं। संजाना और आर्यन के चाचा अर्जुन के पिता जूनियर अमर के दादा हैं। राधिका चौधरी के रूप में है गार्गी पटेल अमर की पत्नी संजाना और आर्यन की मौसी अर्जुन की मां जूनियर अमर की दादी हैं। आर्यन चौधरी के रूप में नितिन धीर शालिनी और सूरज का बेटा है। ईश्वर का पोता गीता अमर और वीर का भतीजा संजाना और अर्जुन की चचेरी बहन है। आर्य बब्बर वीरचंद्र त्यागी के रूप में शालिनी की बहन का पति आर्यन के चाचा हैं। आयशा चौधरी के रूप में ईवा ग्रोवर हैं। अर्जुन की पत्नी जूनियर अमर की मां हैं। अमर चौधरी उर्फ छोटा अमर के रूप में मोहित बघेल हैं। आयशा और अर्जुन का बेटा राधिका और अमर का पोता ईश्वर के पपोत्र हैं। जसविंदर गार्डनर शकुंतला भारद्वाज उर्फ शकू के रूप में बलिदान की पत्नी हैं। लहरी के रूप में सुदेश लहरी हैं। अरुण बली गुरुजी के रूप में हैं। छोटे गुरुजी के रूप में हेमंत पांडे हैं। अभिनव पाठक के रूप में मिथिलेश चतुर्वेदी और खुशी के पिता हैं। अमृता रायचंद पूजा मल्होत्रा के रूप में हैं। शालिनी साहुता नैना परोजकर के रूप में कपूर की नौकरानी हैं। कुब्रा सैत सुनैना सेठी के रूप में कपूर की नौकरानी है। युवराज मेहरा के रूप में राजीव काचरू राधिका की बहन के पति अर्जुन के चाचा हैं। किरण चौकसी के रूप में कंगना रानौत गौरव की प्रेमिका और प्रेमी हैं। खुशी पाठक सोनकर के रूप में जरी खान अभिनव की एक बेटी, प्रेम का दोस्त गौरव की पूर्व मंगेतर राजू की पत्नी हैं। गौरव किर्लोस्कर के रूप में अरबाज खान किरण की प्रेमी और प्रेमी खुशी की पूर्व मंगेतर हैं। राजकुमार सोनकर उर्फ राजू के रूप में अजय देवगन खुशी के पति हैं। ताराचंद्र अग्रवाल के रूप में संजय दत्त विवाह रजिस्ट्रार तलाक वकील हैं। इस फिल्म की शूटिंग पहले मॉरिशस में होनी थी, हालांकि Salman Khan के अनुरोध पर स्थान बदलकर श्रीलंका कर दिया गया था। Salman Khan ने श्रीलंका को भारत से निकटता और भारतीय प्रस्तुतियों के लिए इसे उपयुक्त परिदृश्य के रूप में चुनने के अपने निर्णय का वर्णन किया। शूटिंग 20 जून 2010 को कोलंबो में शुरू हुई थी। शूटिंग का पहला शेड्यूल कोलंबो और पड़ोसी बेटोटा के स्थानों पर 27 दिनों से अधिक समय तक चला था। इस दौरान लगभग 40 परसेंट फिल्मांकन पूरा हो गया था। शूटिंग का दूसरा शेड्यूल अक्टूबर 2010 में शुरू होने वाला था, लेकिन Salman Khan की आंखों की समस्याओं के कारण इसमें देरी हुई। मुख्य अभिनेता ने Anees Bazmee से तब तक शूटिंग में देरी करने का अनुरोध किया जब तक कि उनकी हालत में सुधार नहीं हो जाता है। मुंबई में 3 नवंबर 2010 से फिर से शूटिंग शुरू हुई। तैयार के हिस्से मुंबई के फिल्म सिटी और मुंबई के उत्तर में मध्य द्वीप में चेरिश स्टूडियो में शूट किया गया था। शूटिंग का अंतिम शेड्यूल फरवरी 2011 में बैंकॉक में शुरू हुआ था। रिपोर्टों के अनुसार अभिनेता अजय देवगन, संजय दत्त और कंगना रनौत, जो डेविड धवन की फिल्म की शूटिंग के लिए बैंकॉक में थे, राज कल्स को Salman Khan ने फिल्म का हिस्सा बनने के लिए बुलाया था। तीनों ने कैमियो अपीयरेंस करते हुए एक दिन के लिए शूटिंग की। अरबाज खान और जरी खान ने भी फिल्म में छोटे कैमियो के लिए शूटिंग करने की पुष्टि की थी। शूटिंग का अंतिम शेड्यूल मार्च 2011 में पूरा हुआ। रेडी के दो गाने करेक्टर ढीला और ढिंग चिका टिक ढिंग चिका टिक, जिन्हें बैंकॉक में फिल्माया गया था, मुंबई के फिल्म सिटी स्टूडियो में फिर से शूट किया गया था। निर्माता Bhushan Kumar के अनुसार पूरी प्रोडक्शन टीम को लगा कि दृश्य गाने के अनुकूल नहीं हैं। गीत करेक्टर ढीला, जिसमें Salman Khan और जरी खान एक कैमियो उपस्थिति में हैं, अनुभवी अभिनेता राज कपूर, दिलीप कुमार और धर्मेंद्र को श्रद्धांजलि दी है।
इस फिल्म की रिलीज की तारीख पहले 27 मई को निर्धारित की गई थी, लेकिन बाद में इसे 3 जून तक बढ़ा दिया गया था। कई मल्टीप्लेक्सों में उनतीस मई में रिलीज के पाँच दिन पहले को अग्रिम बुकिंग खोली गई। यह कम से कम एक हज़ार यूएफओ डिजिटल प्रिंटरों और लगभग 1900 प्रिंटरों पर रिलीज होने वाली पहली भारतीय फिल्म बन गई। सिंगल स्क्रीन पर अग्रिम दबंग से मेल खाता था और यहाँ तक कि इसे कई जगहों पर बेहतर भी किया गया है। विश्व प्रीमियम ने 1 जून 2011 को दुबई के ग्रैंड सिनेप्लेक्स में हुआ था। इस फिल्म को आलोचकों से मिश्रित समीक्षा मिली। The times of India के निकहत काज़मी ने इसे पाँच में से तीन स्टार देते हुए कहा कि यह फिल्म अभिनेता के बजाय मनोरंजन करने वाली Salman Khan के लिए एक बेजोड़ गीत है और हाँ, यह उस स्तर पर काम करती है। बॉलीवुड हंगामा के तरण आदर्श ने फिल्म को पाँच में से चार पुरस्कार देते हुए कहा, कुल मिलाकर रेडी सख्ती से जनता के लिए और उन लोगों के लिए है जो आमतौर पर मसाला मनोरंजन पसंद करते हैं। फिल्म सुपर संगीत करेक्टर ढीला के साथ खुद को गौरवान्वित करती है और ढिंग चिका टिक ढिंग चिका चिक परिहास और नौटंकी बहुत और निश्चित रूप से Salman Khan जनता के प्रिय और इस फिल्म के मुख्य धारा फिल्मफेयर पाँच में से चार सितारों को भी सम्मानित किया है। जबकि टिप्पणी करते हुए जब Salman Khan या रजनीकांत की फिल्म की बात आती है तो उस उनका प्रदर्शन महत्वपूर्ण नहीं होता। जब Salman Khan या रजनीकांत की फिल्म की बात आती है तो उनका प्रदर्शन महत्वपूर्ण नहीं होता, यह दर्शकों का प्रदर्शन है जो मायने रखता है। इसे साढ़े तीन स्टार की रेटिंग दी और कहा, रेडी बॉक्स ऑफिस पर अच्छा स्कोर करेगी। एक शानदार शुरुआत, सुपरहिट संगीत, Salman Khan और एक अच्छे मनोरंजन के लिए धन्यवाद खुराक है। एनडीटीवी मूवी की अनुपमा चोपड़ा ने टिप्पणी करते हुए दो सितारों को सम्मानित किया, शुक्र है कि रेडी उसी आत्मा चूसने वाली श्रेणी में है जैसे कि निर्देशक Anees Bazmee की पहली फिल्म थैंक यू और नो प्रॉब्लम, लेकिन यह अभी भी उनके विशेष ब्रांड में बहुत अधिक है। ब्रेन डेड हंसी मजाक के लिए कुछ भी। रेडिफ़ डॉट कॉम के राजा सेन ने फिल्म को यह कहते हुए डेढ़ स्टार से सम्मानित किया है कि रेडी कोई मतलब निकालने की कोशिश भी नहीं करता और इसीलिए सपाट हो जाता है। केवल यह पैसे के लिए मूल्य से अधिक जबरन वसूली है। सिफी की सोनिया चोपड़ा ने टिप्पणी करते हुए ढाई सितारों से सम्मानित किया गया और फिल्म की पूरी तरह से Salman Khan पर केंद्रित है। वो यह सब कर रहा है, बुद्धिमान दरारें, भव्य नृत्य, बुरे लोगों की पिटाई और लड़की के साथ रोमांस करना।
यह सब उसकी विशेषता ड्रा और स्वैगर के साथ है। याहू के कुणाल गुहा फिल्मों ने फिल्म को एक सितारा दिया है और कहा है कि फिल्म समाप्त होने से इनकार करती है क्योंकि अनावश्यक भ्रम और जटिलताएं ढेर हो जाती हैं। आपको आश्चर्य होगा कि क्या इस इसे साफ करने के लिए पर्याप्त रील बाकी है। C N A I B N के राजीव मसंदा फिल्म को पाँच में से डेढ़ स्टार से सम्मानित किया है और ये टिप्पणी करते हुए रेडी सख्त Salman Khan और प्रशंसकों के लिए क्या कोई अन्य प्रकार है जो इस तथ्य को माफ़ करने को तैयार है कि इसे बेस्वाद बेहुदा फिल्म में कोई बात करने की साजिश है, फिर भी दो घंटे और तीस मिनट में आलस्य से सामने आता है। Salman Khan इससे बेहतर के हकदार हैं। द इंडियन एक्सप्रेस की शुभ्रा गुप्ता ने फिल्म को एक सितारा दिया है और कहा है कि इस फिल्म को वास्तव में जो मार देता है वो यह कि इसकी बकवास ना तो आविष्कारशील है और ना ही उच्च ऊर्जा। खलीजा टाइम्स ने फिल्म को तीन सितारों से सम्मानित करते हुए टिप्पणी की है कि बज़मी की पटकथा एक तेलुगु हिट की एक शूटिंग पर्यटन सीजन के दौरान गोवा की तुलना में अधिक पात्रों को समायोजित करती है। प्रत्येक चरित्र अति पोशाक और अति शीर्ष है। हिंदुस्तान टाइम्स के मयंक शेखर ने दो सितारे दिए हैं, जिसमें कहा गया है कि Salman Khan का फिर से पिसा हुआ मसाला वांटेड दबंग अभी भी उपन्यास है। वो अपने दर्शकों को संक्षेप में नमस्ते कहने के लिए गेयटी में आ जाता है। यह एक पाप है, सांस्कृतिक अनुभव ठीक है और पूरी तरह से इसे इसके लायक है। मिस डे की शुभ्रा शेट्टी साहा ने इसे ढाई सितारों के साथ रेट करते हुए कहा है कि फिल्म के बारे में अच्छी बात है, निश्चित रूप से Salman Khan हैं, उनके प्रशंसक निराश नहीं होंगे और हाँ उन्हें देखने को मिलेगा। क्लाइमैक्स में टॉपलेस द पायनियर की शालिनी सक्सेना ने फिल्म को 10 में से छः देते हुए कहा है कि मानो या ना मानो, लेकिन Salman Khan एक रोल पर हैं। वांटेड और दबंग जैसी फिल्मों की सफलता के बाद वो रेड्डी के साथ तैयार हैं, जिस पर उसकी मुहर है। हालांकि कहानी के बारे में कुछ भी शानदार नहीं है, यह आपको हंसाने का प्रबंधन करता है। रेडपी की प्रीति अरोड़ा ने पाँच में से दो अंक दिए हैं और कहा है कि Salman Khan को श्रद्धांजलि नहीं है, यह एक ऐसा वाहन है जो पिछले 20 वर्षों में देखे गए सर्वश्रेष्ठ Salman Khan को प्रदर्शित करता है। यह मनोरंजन करता है। अगर इस मूवी की बॉक्स ऑफिस कलेक्शन की बात की जाए तो भारत में रेडी ने बॉक्स ऑफिस पर ज़बरदस्त प्रतिक्रिया की है के साथ शुरुआत की और सिंगल स्क्रीन वाले सिनेमाई घरों में लगभग पचानवे परसेंट से सौ परसेंट ऑक्यूपेंसी की सूचना दी है, जबकि मल्टीप्लेक्स ने सत के पास समय के आधार पर 60 परसेंट से 100 परसेंट ऑक्यूपेंसी की सूचना दी। फिल्म ने अपने कारोबार के पहले दिन में 130 मिलियन यूएस 1.6 मिलियन की कमाई की। इस प्रकार दबंग के बाद पूरे भारत में दूसरा सबसे बड़ा ओपनिंग डे ग्रॉसर बन गया है। अपने कारोबार के दूसरे दिन इसे 124 मिलियन यूएस 1.6 मिलियन का संग्रह किया था। इसीलिए दो दिन की कुल कमाई दो सौ चौवन मिलियन यूएस 3.2 मिलियन तक ले गई। फिल्म की शुरुआती सप्ताह संग्रह लगभग 423 मिलियन यूएस 5.3 मिलियन का शुद्ध संग्रह किया, जो इसे अब तक का दूसरा सबसे बड़ा ओपनिंग वीकेंड और साथ ही अब तक का सबसे बड़ा गैर हैंडल वीकेंड बना रहा है। इसे 70 मिलियन यूएस 880 हजार से अधिक नेट और मंगलवार को लगभग पैंसठ मिलियन यूएस इक्यासी आठ सौ दस हजार के साथ स्थिर संग्रह दिखाया गया, जो पहले सप्ताह के नेट को छः सौ पंचानबे मिलियन यूएस आठ पॉइंट सेवन मिलियन नेट। फिल्म ने अपने दूसरे सप्ताह में 200 मिलियन यूएस 2.5 मिलियन की कमाई की, जिससे यूएस 11 मिलियन शुद्ध। दूसरे सप्ताह में फिल्म ने 323 मिलियन यूएस 4.0 मिलियन का संग्रह किया, जिससे दो सप्ताह की कुल कमाई 1015 मिलियन यूएस 13 मिलियन हो गई। रेडी इस प्रकार घरेलू बाजारों में वन मिलियन से अधिक संग्रह करने वाली बॉलीवुड के इतिहास में पांचवें बन गए हैं। संगीत प्रीतम द्वारा रचित है, जबकि गीत अमिताभ भट्टाचार्य, आशीष पांडे, नीलेश मिश्रा और कुमार द्वारा लिखे गए हैं। इसे 25 अप्रैल 2011 को टी सीरीज के बैनर तले फिल्म सिटी गोरेगांव में लॉन्च किया गया था। एल्बम में चार मूल ट्रैक और चार रीमिक्स हैं। आर्य टू के आइटम गीत रिंग रिंगा रिंग रिंगा को इसके मूल संगीतकार देवी श्री प्रसाद द्वारा फिल्म के लिए बनाया गया था। गीत में उत्तर भारत की जन्मभूमि के अनुरूप परिवर्तन हुए एक उदाहरण रिंग रिंगा रिंग रिंगा का ढिंग चिका टिक ढिंग चिका चिक में परिवर्तन हुआ है। संगीतकार अनु मलिक ने आरोप लगाया है कि करेक्टर ढीला गाना 2001 की फिल्म अजनबी से उनकी मोहब्बत नाम है की एक अनधिकृत प्रति है। उन्होंने मीडिया से कहा है कि वो संभवतः प्रीतम के खिलाफ साहित्यिक चोरी का मुकदमा दायर करेंगे। गीतकार तुर्की मोहम्मद आजम ने प्रीतम के खिलाफ एक साहित्यिक चोरी का मुकदमा दायर किया है, जिसमें दावा किया गया है कि करेक्टर ढीला के बोल उनके द्वारा 2007 में लिखे गए एक गीत कॉपी के किए गए थे। बॉम्बे हाई कोर्ट ने इस मामले को खारिज कर दिया है, यह फैसला करते हुए कि प्रीतम गीतकार नहीं हैं, इसीलिए उन्हें उत्तराधिकारी नहीं ठहराया जा सकता है। फिल्म को स्कोर संदीप शिरोडकर ने तैयार किया था। बॉलीवुड हंगामा के जोगिंदर टुटेजा ने एल्बम को पाँच में से चार स्टार स्टार दिए हैं और इसे सम्मानित करते हुए एल्बम में केवल चार गीतों के साथ बहुत अधिक पर हाथ रखने की इच्छा रखते हुए एल्बम को अनुकूल रूप से रेट किया गया है, फिर भी जो उपलब्ध कराया गया है उसमें से काफ़ी अच्छे हैं। ढिंग चिका टिक झिंग चिका चिक और करेक्टर ढीला के साथ जश्न मनाने के सभी कारण न केवल संगीत की दृष्टि से बहुत हिट होने वाले हैं, बल्कि भारी भीड़ खींचने वाले भी हैं। दूसरी ओर मेरी अदा भी अच्छी विविधता जोड़ती है, हमको प्यार हुआ के साथ फिल्म रिलीज होने के बाद भांप लेने की क्षमता रखती है। रेडपी की सुकन्या वर्मा ने इसे पाँच में से ढाई स्टार देते हुए यह कहते हुए, रेडी एक गाना भरी एल्बम नहीं है, प्रत्येक के लिए एक डीजी रीमिक्स समकक्ष के बावजूद न ही यह गेम चेंजर है, फिर भी इसे कम से कम दो संभावित जन पसंदीदा मिले हैं जो इसके मूल पूरक हैं। अग्रणी आदमी के स्टाइलिश, भीड़ सुखदायक व्यक्तित्व की पेशकश करने के लिए यह रेडी के लिए स्थिर हिट और जाने के लिए पर्याप्त नहीं होना चाहिए। इंडिया वीकली के वी शिवेश कुमार ने एल्बम को पाँच में से चार स्टार दिए हैं और फिल्म फेयर के राहुल गंगवानी ने इसमें पाँच में से चार स्टार दिए हैं। शायद ही हम ऐसे संगीत एल्बमों में आते हैं जो मुख्य अभिनेता के व्यक्तित्व को पूरी तरह से व्यक्त करते हैं। अब्दुल रशीद सलीम Salman Khan उर्फ Salman Khan हिंदी फिल्मों के मशहूर अभिनेता तो हैं ही, इसके साथ साथ वे निर्माता, टेलीविज़न पर्सनालिटी और समाज सेवी भी हैं। लोग उन्हें प्यार से सल्लू भाई, भाईजान आदि नामों से पुकारते हैं। उन्होंने अपने करियर में कई छोटी बड़ी फिल्मों में काम किया है और धीरे धीरे उनके प्रशंसकों की संख्या लगातार बढ़ती गई है। उन्होंने इंडस्ट्री में अपना एक अलग मुकाम स्थापित किया है और हिंदी सिनेमा के अग्रणी अभिनेताओं में से एक हैं। Salman Khan की कुछ अनसुनी बातें जिसके बारे में हम आपको बता रहे हैं। मौजूदा समय उनकी फ़ैन फॉलोइंग का ये आलम है कि ये उनके घर के गैलेक्सी अपार्टमेंट के बाहर उनके चाहने वालों की भीड़ लगी रहती है। उनके फैंस की दीवानगी कुछ ऐसी है कि उनकी एक झलक पाने के लिए उनके प्रशंसक बेताब रहते हैं। कई बार तो ऐसा हुआ है कि Salman Khan को अपने फैंस से काफ़ी दिक्कतों का सामना भी करना पड़ा है। Times Celebs Bollywood actors index rating में वे बराबर टॉप पर रहते हैं। Salman Khan का जन्म इंदौर, मध्य प्रदेश में हुआ था। उनके पिता का नाम सलीम खान है, जो मशहूर फिल्म लेखक रह चुके हैं। उनकी मां का नाम सुशीला चरक है। उनके पिता जम्मू कश्मीर से तो वहीं उनकी मां महाराष्ट्रियन हैं। पूर्व अभिनेत्री हेलेन उनकी सौतेली मां हैं। उनके दो भाई भी हैं जिनका नाम अरबाज खान और सुहेल खान है। अरबाज की शादी पूर्व में विजय रही और अभिनेत्री मालिका अरोड़ा खान से हुई है। Salman Khan की दो बहनें भी हैं जिनका नाम अलवीरा और अर्पिता है। Salman Khan की पढ़ाई सिंधिया स्कूल ग्वालियर से हुई है, जहां से वे अपने भाई अरबाज खान के साथ पढ़ते थे। इसके बाद की पढ़ाई उन्होंने मुंबई के बांद्रा इलाके में स्थित सेंट जोन हाई स्कूल से की है। अगर हम इनके करियर की बात करें तो Salman Khan ने अपने अभिनय करियर की शुरुआत सहायक अभिनेता के तौर पर फिल्म बीबी हो तो ऐसी से की थी। फिर मुख्य अभिनेता के तौर पर उनकी फिल्म मैंने प्यार किया थी जो सुपरहिट रही थी। उनकी फिल्म हम आपके हैं कौन सभी का दिल जीत लिया, तो वहीं फिल्म तेरे नाम में उनके अभिनय की काफ़ी प्रशंसा भी हुई है और अपने अभिनय से उन्होंने सभी को भावुक कर दिया है। इस फिल्म में Salman Khan को अपने अभिनय के सभी से लेकर उनके फैंस की दीवानगी कुछ यूं थी। उन्होंने Salman Khan की तरह अपने बालों की स्टाइल रख ली और वो हेयर स्टाइल तेरे नाम से मशहूर हो गए। इसके बाद उन्होंने कई फिल्मों में काम किया, लेकिन पिछले कुछ वर्षों से उनके प्रशंसकों में इसीलिए भी इजाफा हुआ है कि क्योंकि उन्हें एक्शन फिल्मों में ज़्यादा पसंद किया जाता है। फिल्म वांटेड के बाद उन्होंने लगातार हिट फिल्में की झड़ी लगा दी है। अगर इनके टीवी करियर की बात करें हम तो साल 2008 में Salman Khan ने टीवी शो में 10 का दम होस्ट किया, जिसमें दर्शकों ने काफ़ी पसंद किया। जिसके बाद साल 2010 में बिग बॉस 4 होस्ट किया। बिग बॉस होस्टिंग में Salman Khan ने खूब पॉपुलर हुए थे। Salman Khan ने लगातार बिग बॉस एट नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह सीजन में भी होस्ट किया, जब अब बिग बॉस चौदह भी होस्ट करेंगे। Salman Khan की कुछ प्रसिद्ध फिल्में हैं जिनके बारे में हम आपको बता दें। मैंने प्यार किया, पत्थर के फूल, साजन, अंदाज अपना अपना, हम आपके हैं कौन, करण अर्जुन, खामोशी, जुड़वा, प्यार किया तो डरना क्या, बंधन, बीबी नंबर वन, हम दिल दे चुके सनम, हम साथ साथ हैं, दुल्हन हम ले जाएंगे, तेरे नाम, गर्व, मुझसे शादी करोगी, नो एंट्री, क्योंकि, partner, Yuvraj, wanted, Dabangg, bodyguard, Ek Tha tiger, Dabangg two, king, Bajrangi Bhaijaan, tiger Zinda Hai, race three जैसी फिल्मों में वह इंडस्ट्री के सुपरहिट सुपरस्टार माने जाते हैं। रेडी मूवी 2011 में रिलीज हुई एक रोमांटिक कॉमेडी फिल्म है, जिसका निर्देशन Anees Bazmee ने किया है। फिल्म में Salman Khan Asin मुख्य भूमिका में दिखाई दिए, तो वहीं सहायक भूमिका में परेश रावल, आर्या बब्बर, महेश मांजरेकर, अनुराधा पटेल, मनोज जोशी, प्राची पाठक, पुनीत इस्सर, शरत सक्सेना, आदि मुख्य भूमिका में नजर आए थे। साथ ही फिल्म में संजय दत्त, कंगना रनौत, जरीन खान, अरबाज खान, अजय देवगन मुख्य भूमिका में नजर आए थे। इस फिल्म की कहानी साफ सुथरी पारिवारिक फिल्म है, जिसे पूरे परिवार के सदस्यों के साथ देखा जा सकता है। सभी जानते हैं कि Salman Khan का पसंदीदा नाम प्रेम है और इस फिल्म में भी उन्होंने प्रेम के रूप में जिस तरह का प्यार किरदार निभाया है, दर्शकों ने उन्हें फिर से मुरीद हो गए हैं। फिल्म की कहानी पूजा और प्रेम की कहानी है। इस प्रेम कहानी में उसका पूरा परिवार प्रेम के साथ, प्रेम का दिल का बेहद अच्छा इंसान है। वो अपने दोस्तों की मदद करता है, लेकिन घर वालों की नज़र में वो बिगड़ी औलाद है। पारिवारिक वाले चाहते हैं कि प्रेम के लिए किसी सुकन्या की तलाश हो जाए। इसी क्रम में पूजा प्रेम के घर आती है। पूजा प्रेम की नज़दीकियां बढ़ जाती हैं। पूरा परिवार पूजा और प्रेम को एक करना चाहता है, लेकिन यही कहानी में ट्विस्ट तब आता है जब पूजा के दो मामा जिसे आशीर्वाद से पूजा प्रेम से शादी करना चाहती है, तो कैसे प्रेम पूजा के मामाओं को ठीक करता है, पूरी कहानी इस पर आधारित है। फिल्म में बेहद हास्य संवाद, हास्य प्रस्तुति करने की कोशिश की गई है। रेडी मूवी में प्रेम Salman Khan को भागी हुई दुल्हन संजना से प्यार हो जाता है, जो पारिवारिक अतिथि के रूप में सामने आती है और अपने महान परिवार की शरण में ले लेती है। लेकिन इससे पहले कि वो उससे शादी कर सके, उसे उसकी पारिवारिक समस्याओं को सुलझाना होगा और उसके युद्धत्व बाकीले समस्याओं को सुलझाते हुए एक आदर्श हम साथ साथ हैं परिवार में बदलना होगा। एक्शन ड्रामा और कुछ लो ब्रा ह्यूमर का समय है। यह समझाना मुश्किल है कि Anees Bazmee फिल्मों को क्यों नहीं बनाते। आमतौर पर इसका कोई तर्क नहीं होता। Thank you, no problem. लेकिन फिर यह समझना आसान है कि Anees Bazmee फिल्में क्यों नहीं बनाते हैं। अति तार्किक और गैर सनसनी खोज का जश्न मनाने के लिए जो एक उच्च तनाव के एक चिकित्सीय हो सकता है। श्रोता तैयार है, दया करके एक और कारण भी है। Salman Khan ये फिल्म अभिनेता के बजाय मनोरंजन करने वाले Salman Khan के लिए एक बेजोड़ गीत है। और हाँ, उस, उस, उस स्तर पर काम करता है एक अभिनेता के वन मैन शो के लिए वापस बैठे जो स्क्रीन पर अपनी बड़ी से बड़ी छवि के बारे में अधिक से अधिक अप्राय हो जा रहा है और आपको अपनी इच्छा के लिए सभी धमाके मिलेंगे। तो आपके पास Salman Khan वह सब कुछ कर रहे हैं जो वह करना पसंद करते हैं और आप देखना पसंद करते हैं। वह चुटकुले संवादों से बात करता है, जोरदार और बहुत अच्छी तरह से कोरियोग्राफ के गीतों और नृत्यों में टूट जाता है, बेशर्म अंदाज में लड़की से रोमांस करता है जब तक वांछित होता है। अजय हिट मशीन बन जाता है। अपने लोकप्रिय पारिवारिक लड़के अवतार को कभी नहीं जाने देता। मैंने प्यार का मूल प्रेम याद रखें और लगातार इसे ऊपर से खोलकर आपको हंसाने की कोशिश करता है और हाँ वही करता है जो उसे करना चाहिए। अपनी कमीज उतारता है, अपने पूरे परिवार की तरह से तराशे हुए शरीर को उजागर करता है और व्यर्थ पूछता है कि मज़ा आया क्या? हाँ, बहुत मज़ा आया, लेकिन केवल तभी जब आप एक नियमित दिमाग को छोड़ने वाली फिल्म के लिए जाने सभी ढोंगों को दूर कर सकें। बाकी किरदार भी पागल हैं, कई पुरुष, महिलाएं, उनके लड़के, आप उनकी गिनती खो देते हैं। मूर्खतापूर्ण बोलते हैं, कर्कश बोलते हैं, संगीत बहरे डेसिबल स्तरों पर बजता है, कैनवास और फिल्म के रंग गजब हैं और लाउड स्पीकर और आपको सोचने का मौका देने के लिए आराम करने का कोई क्षण नहीं है।
फिल्म श्रीनू वैतला द्वारा निर्देशित इसी नाम की 2008 की तेलुगु फिल्म की आधारित रीमेक है। इस फिल्म में लंदन ड्रीम्स के बाद Salman Khan और Asin थोट्टुमकल उनकी दूसरी फिल्म में एक साथ हैं। तैयार रवेव सिनेमाज और वन अप एंटरटेनमेंट द्वारा वितरित किया गया था। खान ने फिल्म का वर्णन भी किया था, जबकि कहानी गोपी मोहन और कोना बेकेंट ने लिखी थी। इस फिल्म के निर्देशक हैं Anees Bazmee और इस फिल्म के लेखक हैं राजीव कौल, इकराम अख्तर, राजन अग्रवाल और इसे संपादित किया है निसार अख्तर और फरहाद साजिद ने और इसकी कहानी लिखी है गोपी मोहन और कोना बेकेंट ने और यह मूवी आधारित है श्रीनू वैतला द्वारा तैयार किया गया था। इस फिल्म को निर्मित करने वाले हैं रजत रवैल, Bhushan Kumar, नितिन मनमोहन, कृष्ण कुमार, सुहेल खान और इस फिल्म को अभिनीत किया है Asin थोटुमकल, Salman Khan और इस फिल्म का छायांकन करने वाले हैं सुनील पटेल और इस फिल्म को संपादित किया है रितेश सोनी ने और इस फिल्म में संगीत दिया है प्रीतम चक्रवर्ती ने। यह मूवी 3 जून 2011 को भारत में रिलीज हुई थी। इसकी कार्यकारी समय है 145 मिनट, देश भारत, भाषा हिंदी। अगर बजट की बात की जाए तो यह मूवी 30 करोड़ के बजट पर तैयार हुई थी। अगर इसके बॉक्स ऑफिस कलेक्शन की बात करें तो इसने बॉक्स ऑफिस पर 180 करोड़ की शुद्ध कमाई की थी। प्रधान फोटोग्राफी जून 2010 में शुरू हुई फिल्म की शूटिंग श्रीलंका, बैंकॉक और मुंबई में की गई थी। फर्स्ट लुक पोस्टर 5 अप्रैल 2011 को लॉन्च किया गया था। 3 जून 2011 को दुनिया भर में नाटकीय रूप से रिलीज किया गया था। रेड्डी ने एक गैर अवकाश फिल्म के लिए भी
सभी रिकॉर्ड तोड़ दिए। इसने भारत में तीस रुपये की तुलना में 120 करोड़ की शुद्ध कमाई की थी। करोड़ का बजट था और आजीवन वैश्विक संग्रह 180 करोड़ था। फिल्म को आलोचकों से मिश्रित समीक्षा मिली है। इसके संगीत, हास्य और खान के प्रदर्शन के लिए प्रशंसा मिली है, लेकिन इसकी लंबाई और पटकथा के लिए आलोचना की गई है। रेडी टू नामक एक आध्यात्मिक सीक्वल की घोषणा जुलाई 2018 में की गई थी। Asin की शादी के बाद फिल्मों में संन्यास लेने के कारण यह पुष्टि हो गई है कि वो अगली कड़ी में वापसी नहीं करेंगे। तो दोस्तों, इस फिल्म की कहानी शुरू होती है। फुर्तीला प्रेम अपने प्रेमी राजू के साथ अपनी सहेली खुशी को भगाने में मदद करता है। इससे उसके पिता अभिनव और कपूर नाराज हो जाते हैं। प्रेम अपने परिवार को शांत कराता है, जो एक महिला पूजा के साथ उसकी शादी तय करता है। संजाना, जो अभी-अभी अपनी शादी से भागी है, प्रेम को अपने चाचा को पूजा छोड़ने के बारे में बताते हुए सुनाती है। जैसा कि कपूर परिवार अभी तक उससे नहीं मिला है, संजाना उसके रूप में पोज देती है और साथ रहती है और जल्द ही कपूरों पर जीत हासिल कर लेती है। उसके मामा अमर और सूरज उसकी शादी कराने के लिए दूल्हे की तलाश करते हैं। सूरज का बेटा आर्यन प्रेम के कारण कोमा में चला जाता है, जिसे संजाना की पहचान का पता चलता है, लेकिन वे प्यार में पड़ जाते हैं। सूरज संजाना को ले जाता है। सच्चाई के बावजूद कपूर अभी भी उससे प्रेम की पत्नी के रूप में चाहते हैं। संजाना से वादा करते हुए वो उससे शादी करने का एक रास्ता खोज लेगा। प्रेम बली के भतीजे के रूप में पेश करता है, जो एक चार्टर्ड अकाउंटेंट है, जो अमर और सूरज की सेवा करता है। जल्द ही कपूर परिवार ने चौधरी को धोखा देकर संजाना को प्रेम से शादी करा करने दिया। आर्यन ठीक हो जाता है और प्रेम के बारे में खुलासा करता है, जो तब बताता है कि कैसे संजाना की दिवंगत मां गीता उनका मिलन चाहती थी और उसकी शादी कर दी गई। अमर और सूरज को अपनी गलती का एहसास होता है और उन्हें माफ़ कर दिया जाता है। अंत में प्रेम और संजाना शादी कर लेते हैं और अपनी शादी की तस्वीर खींच लेते हैं। तो दोस्तों, इस फिल्म में किसने कौन सा रोल प्ले किया, इसके बारे में भी हम आपको बताते चलें। प्रेम कपूर के रूप में Salman Khan, सुमित्रा और राम के बेटे भरत और लक्ष्मण के भतीजे खुशी का दोस्त संजाना के पति हैं। संजाना सिंह कपूर पूजा मल्होत्रा नकली के रूप में,
Asin थोटुमुकल गीता की बेटी ईश्वर की पोती अमर और सूरज की भतीजी हैं। अर्जुन और आर्यन के चचेरे भाई हैं। पूजा का धोखेबाज प्रेम की पत्नी है। बलिदान भारद्वाज उर्फ बल्ली के रूप में परेश रावल जी हैं। अमर और सूरज के चार्टर्ड अकाउंटेंट की सेवा शकुंतला का पति कर रहा है। महेश मांजरेकर राम कपूर उर्फ के के मोदी के रूप में हैं। भारत, भरत और लक्ष्मण के भाई सुमित्रा के पति प्रेम के पिता सुमित्रा कपूर के रूप में अनुराधा पटेल हैं। राम की पत्नी प्रेम की मां हैं। आस्था गिल के रूप में ओलिविया भार भरत कपूर उर्फ बी के मोदी के रूप में मनोज जोशी जी हैं। राम और लक्ष्मण के भाई सुमन का पति प्रेम के चाचा हैं। प्राची पाठक सुमन कपूर के रूप में भरत की पत्नी प्रेम की चाची हैं। मनोज पहावा लक्ष्मण कपूर उर्फ श्री सम्राट माथुर के रूप में हैं। राम और भरत के भाई शीला के पति प्रेम के चाचा हैं। किरण आहूजा शीला कपूर उर्फ श्रीमती यातिका माथुर लक्ष्मण की पत्नी प्रेम की चाची हैं। ईश्वर चौधरी के रूप में पुनीत ईश्वर हैं। गीता अमर और सूरज के पिता संजाना अर्जुन और आर्यन के दादा जूनियर अमर के परदादा हैं। सूरज चौधरी के रूप में शरद सक्सेना ईश्वर का बेटा गीता और अमर के भाई शालिनी का पति संजाना और अर्जुन के चाचा आर्यन के पिता हैं। शालिनी चौधरी उर्फ शालू के रूप में प्रवीण देश पांडे सूरज की पत्नी संजाना और अर्जुन की मौसी आर्यन की मां हैं। अमर चौधरी के रूप में अखिलेंद्र मिश्रा ईश्वर का बेटा गीता और सूरज के भाई राधिका के पति हैं। संजाना और आर्यन के चाचा अर्जुन के पिता जूनियर अमर के दादा हैं। राधिका चौधरी के रूप में है गार्गी पटेल अमर की पत्नी संजाना और आर्यन की मौसी अर्जुन की मां जूनियर अमर की दादी हैं। आर्यन चौधरी के रूप में नितिन धीर शालिनी और सूरज का बेटा है। ईश्वर का पोता गीता अमर और वीर का भतीजा संजाना और अर्जुन की चचेरी बहन है। आर्य बब्बर वीरचंद्र त्यागी के रूप में शालिनी की बहन का पति आर्यन के चाचा हैं। आयशा चौधरी के रूप में ईवा ग्रोवर हैं। अर्जुन की पत्नी जूनियर अमर की मां हैं। अमर चौधरी उर्फ छोटा अमर के रूप में मोहित बघेल हैं। आयशा और अर्जुन का बेटा राधिका और अमर का पोता ईश्वर के पपोत्र हैं। जसविंदर गार्डनर शकुंतला भारद्वाज उर्फ शकू के रूप में बलिदान की पत्नी हैं। लहरी के रूप में सुदेश लहरी हैं। अरुण बली गुरुजी के रूप में हैं। छोटे गुरुजी के रूप में हेमंत पांडे हैं। अभिनव पाठक के रूप में मिथिलेश चतुर्वेदी और खुशी के पिता हैं। अमृता रायचंद पूजा मल्होत्रा के रूप में हैं। शालिनी साहुता नैना परोजकर के रूप में कपूर की नौकरानी हैं। कुब्रा सैद सुनैना सेठी के रूप में कपूर की नौकरानी हैं। युवराज मेहरा के रूप में राजीव काचरू राधिका की बहन के पति अर्जुन के चाचा हैं। किरण चौकसी के रूप में कंगना रनौत गौरव की प्रेमिका और प्रेमी हैं। खुशी पाठक सोनकर के रूप में जरी खान अभिनव की एक बेटी, प्रेम का दोस्त गौरव की पूर्व मंगेतर राजू की पत्नी हैं। गौरव किर्लोस्कर के रूप में अरबाज खान किरण की प्रेमी और प्रेमी खुशी की पूर्व मंगेतर हैं। राजकुमार सोनकर उर्फ राजू के रूप में अजय देवगन खुशी के पति हैं। ताराचंद्र अग्रवाल के रूप में संजय दत्त विवाह रजिस्ट्रार तलाक वकील हैं। इस फिल्म की शूटिंग पहले मॉरिशस में होनी थी, हालांकि Salman Khan के अनुरोध पर स्थान बदलकर श्रीलंका कर दिया गया था। Salman Khan ने श्रीलंका को भारत से निकटता और भारतीय प्रस्तुतियों के लिए इसे उपयुक्त परिदृश्य के रूप में चुनने के अपने निर्णय का वर्णन किया। शूटिंग 20 जून 2010 को कोलंबो में शुरू हुई थी। शूटिंग का पहला शेड्यूल कोलंबो और पड़ोसी बेटोटा के स्थानों पर 27 दिनों से अधिक समय तक चला था। इस दौरान लगभग 40 परसेंट फिल्मांकन पूरा हो गया था। शूटिंग का दूसरा शेड्यूल अक्टूबर 2010 में शुरू होने वाला था, लेकिन Salman Khan की आंखों की समस्याओं के कारण इसमें देरी हुई। मुख्य अभिनेता ने Anees Bazmee से तब तक शूटिंग में देरी करने का अनुरोध किया जब तक कि उनकी हालत में सुधार नहीं हो जाता है। मुंबई में 3 नवंबर 2010 से फिर से शूटिंग शुरू हुई। तैयार के हिस्से मुंबई के फिल्म सिटी और मुंबई के उत्तर में मध्य द्वीप में चेरिश स्टूडियो में शूट किया गया था। शूटिंग का अंतिम शेड्यूल फरवरी 2011 में बैंकॉक में शुरू हुआ था। रिपोर्टों के अनुसार अभिनेता अजय देवगन, संजय दत्त और कंगना रनौत, जो डेविड धवन की फिल्म की शूटिंग के लिए बैंकॉक में थे, राज कलश को Salman Khan ने फिल्म का हिस्सा बनने के लिए बुलाया था। तीनों ने कैमियो अपीयरेंस करते हुए एक दिन के लिए शूटिंग की। अरबाज खान और जरी खान ने भी फिल्म में छोटे कैमियो के लिए शूटिंग करने की पुष्टि की थी। शूटिंग का अंतिम शेड्यूल मार्च 2011 में पूरा हुआ। रेडी के दो गाने करेक्टर ढीला और ढिंग चिका टिक ढिंग चिका टिक, जिन्हें बैंकॉक में फिल्माया गया था, मुंबई के फिल्म सिटी स्टूडियो में फिर से शूट किया गया था। निर्माता Bhushan Kumar के अनुसार पूरी प्रोडक्शन टीम को लगा कि दृश्य गाने के अनुकूल नहीं हैं। गीत करेक्टर ढीला, जिसमें Salman Khan और जरी खान एक कैमियो उपस्थिति में हैं, अनुभवी अभिनेता राज कपूर, दिलीप कुमार और धर्मेंद्र को श्रद्धांजलि दी है। इस फिल्म की रिलीज की तारीख पहले 27 मई को निर्धारित की गई थी, लेकिन बाद में इसे तीन जून तक बढ़ा दिया गया था। कई मल्टीप्लेक्सों में उनतीस मई में रिलीज के पाँच दिन पहले को अग्रिम बुकिंग खोली गई। यह कम से कम एक हज़ार यूएफओ डिजिटल प्रिंटरों और लगभग 1900 प्रिंटरों पर रिलीज होने वाली पहली भारतीय फिल्म बन गई। सिंगल स्क्रीन पर अग्रिम दबंग से मेल खाता था और यहाँ तक कि इसे कई जगहों पर बेहतर भी किया गया है। विश्व प्रीमियम ने एक जून 2011 को दुबई के ग्रैंड सिनेप्लेक्स में हुआ था। इस फिल्म को आलोचकों से मिश्रित समीक्षा मिली। The times of India के निकहत काज़मी ने इसे पाँच में से तीन स्टार देते हुए कहा कि यह फिल्म अभिनेता के बजाय मनोरंजन करने वाली Salman Khan के लिए एक बेजोड़ गीत है और हाँ, यह उस स्तर पर काम करती है। बॉलीवुड हंगामा के तरण आदर्श ने फिल्म को पाँच में से चार पुरस्कार देते हुए कहा, कुल मिलाकर रेडी सख्ती से जनता के लिए और उन लोगों के लिए है जो आमतौर पर मसाला मनोरंजन पसंद करते हैं। फिल्म सुपर संगीत करेक्टर ढीला के साथ खुद को गौरवान्वित करती है और ढिंग चिका टिक ढिंग चिका चिक परिहास और नौटंकी बहुत और निश्चित रूप से Salman Khan जनता के प्रिय और इस फिल्म के मुख्य धारा फिल्मफेयर पाँच में से चार सितारों को भी सम्मानित किया है। जबकि टिप्पणी करते हुए जब Salman Khan या रजनीकांत की फिल्म की बात आती है तो उस उनका प्रदर्शन महत्वपूर्ण नहीं होता। जब Salman Khan या रजनीकांत की फिल्म की बात आती है तो उनका प्रदर्शन महत्वपूर्ण नहीं होता, यह दर्शकों का प्रदर्शन है जो मायने रखता है। इसे साढ़े तीन स्टार की रेटिंग दी और कहा, रेडी बॉक्स ऑफिस पर अच्छा स्कोर करेगी। एक शानदार शुरुआत, सुपरहिट संगीत, Salman Khan और एक अच्छे मनोरंजन के लिए धन्यवाद खुराक है। एनडीटीवी मूवी की अनुपमा चोपड़ा ने टिप्पणी करते हुए दो सितारों को सम्मानित किया, शुक्र है कि रेडी उसी आत्मा चूसने वाली श्रेणी में है जैसे कि निर्देशक Anees Bazmee की पहली फिल्म थैंक यू और नो प्रॉब्लम, लेकिन यह अभी भी उनके विशेष ब्रांड में बहुत अधिक है। ब्रेन डेड हंसी मजाक के लिए कुछ भी। रेडिफ़ डॉट कॉम के राजा सेन ने फिल्म को यह कहते हुए डेढ़ स्टार से सम्मानित किया है कि रेडी कोई मतलब निकालने की कोशिश भी नहीं करता और इसीलिए सपाट हो जाता है। केवल यह पैसे के लिए मूल्य से अधिक जबरन वसूली है। सिफी की सोनिया चोपड़ा ने टिप्पणी करते हुए ढाई सितारों से सम्मानित किया गया और फिल्म की पूरी तरह से Salman Khan पर केंद्रित है। वो यह सब कर रहा है। बुद्धिमान दरारें, भव्य नृत्य, बुरे लोगों की पिटाई और लड़की के साथ रोमांस करना, यह सब उसकी विशेषता ड्रा और स्वैगर के साथ है।
याहू के कुणाल गुहा फिल्मों ने फिल्म को एक सितारा दिया है और कहा है कि फिल्म समाप्त होने से इनकार करती है क्योंकि अनावश्यक भ्रम और जटिलताएं ढेर हो जाती हैं। आपको आश्चर्य होगा कि क्या इस इसे साफ करने के लिए पर्याप्त रील बाकी है। C N A I B N के राजीव मसंदा फिल्म को पाँच में से डेढ़ स्टार से सम्मानित किया है और ये टिप्पणी करते हुए रेडी सख्त Salman Khan और प्रशंसकों के लिए क्या कोई अन्य प्रकार है जो इस तथ्य को माफ़ करने को तैयार है कि इसे बेस्वाद बेहुदा फिल्म में कोई बात करने की साजिश है, फिर भी दो घंटे और तीस मिनट में आलस्य से सामने आता है। Salman Khan इससे बेहतर के हकदार हैं। द इंडियन एक्सप्रेस की शुभ्रा गुप्ता ने फिल्म को एक सितारा दिया है और कहा है कि इस फिल्म को वास्तव में जो मार देता है वो यह कि इसकी बकवास न आविष्कारशील है और न ही उच्च ऊर्जा। खलीजा टाइम्स ने फिल्म को तीन सितारों से सम्मानित करते हुए टिप्पणी की है कि बज़मी की पटकथा एक तेलुगु हिट की एक शूटिंग पर्यटन सीजन के दौरान गोवा की तुलना में अधिक पात्रों को समायोजित करती है। प्रत्येक चरित्र अति पोशाक और अति शीर्ष हैं। हिंदुस्तान टाइम्स के मयंक शेखर ने दो सितारे दिए हैं, जिसमें कहा गया है कि Salman Khan का फिर से पिसा हुआ मसाला वांटेड दबंग अभी भी उपन्यास है। वो अपने दर्शकों को संक्षेप में नमस्ते कहने के लिए गेयटी में आ जाता है। यह एक पाप है, सांस्कृतिक अनुभव ठीक है और पूरी तरह से इसे इसके लायक है। मिस डे की शुभ्रा शेट्टी साहा ने इसे ढाई सितारों के साथ रेट करते हुए कहा है कि फिल्म के बारे में अच्छी बात है, निश्चित रूप से Salman Khan हैं, उनके प्रशंसक निराश नहीं होंगे और हाँ उन्हें देखने को मिलेगा। क्लाइमैक्स में टॉपलेस द पायनियर की शालिनी सक्सेना ने फिल्म को 10 में से 6 देते हुए कहा है कि मानो या ना मानो, लेकिन Salman Khan एक रोल पर हैं। वांटेड और दबंग जैसी फिल्मों की सफलता के बाद वो रेड्डी के साथ तैयार हैं, जिस पर उसकी मुहर है। हालांकि कहानी के बारे में कुछ भी शानदार नहीं है, यह आपको हंसाने का प्रबंधन करता है। रेडफी की प्रीति अरोड़ा ने पाँच में से दो अंक दिए हैं और कहा है कि Salman Khan को श्रद्धांजलि नहीं है, यह एक ऐसा वाहन है जो पिछले 20 वर्षों में देखे गए सर्वश्रेष्ठ Salman Khan को प्रदर्शित करता है। यह मनोरंजन करता है। अगर इस मूवी की बॉक्स ऑफिस कलेक्शन की बात की जाए तो भारत में रेडी ने बॉक्स ऑफिस पर ज़बरदस्त प्रतिक्रिया की है के साथ शुरुआत की और सिंगल स्क्रीन वाले सिनेमाई घरों में लगभग पचानवे परसेंट से 100 परसेंट ऑक्यूपेंसी की सूचना दी है, जबकि मल्टीप्लेक्स ने सत
के पास समय के आधार पर 60 परसेंट से 100 परसेंट ऑक्यूपेंसी की सूचना दी। फिल्म ने अपने कारोबार के पहले दिन में 130 मिलियन यूएस 1.6 मिलियन की कमाई की। इस प्रकार दबंग के बाद पूरे भारत में दूसरा सबसे बड़ा ओपनिंग डे ग्रॉसर बन गया है। अपने कारोबार के दूसरे दिन इसे 124 मिलियन यूएस 1.6 मिलियन का संग्रह किया था। इसीलिए दो दिन की कुल कमाई दो सौ चौवन मिलियन यूएस 3.2 मिलियन तक ले गई। फिल्म की शुरुआती सप्ताह संग्रह लगभग 423 मिलियन यूएस 5.3 मिलियन का शुद्ध संग्रह किया, जो इसे अब तक का दूसरा सबसे बड़ा ओपनिंग वीकेंड और साथ ही अब तक का सबसे बड़ा गैर हैंडल वीकेंड बना रहा है। इसे 70 मिलियन यूएस 880 हजार से अधिक नेट और मंगलवार को लगभग पैंसठ मिलियन यूएस इक्यासी आठ सौ दस हजार के साथ स्थिर संग्रह दिखाया गया, जो पहले सप्ताह के नेट को छः सौ पंचानबे मिलियन यूएस आठ पॉइंट सेवन मिलियन net. Film ने अपने दूसरे सप्ताह में 200 मिलियन यूएस 2.5 मिलियन की कमाई की, जिससे यूएस 11 मिलियन शुद्ध। दूसरे सप्ताह में फिल्म ने 323 मिलियन यूएस 4.0 मिलियन का संग्रह किया, जिससे दो सप्ताह की कुल कमाई 1015 मिलियन यूएस 13 मिलियन हो गई। रेडी इस प्रकार घरेलू बाजारों में वन मिलियन से अधिक संग्रह करने वाली बॉलीवुड के इतिहास में पांचवें बन गए हैं। रेडी मूवी का संगीत प्रीतम द्वारा रचित है, जबकि गीत अमिताभ भट्टाचार्य, आशीष पांडे, नीलेश मिश्रा और कुमार द्वारा लिखे गए हैं। इसे 25 अप्रैल 2011 को टी सीरीज के बैनर तले फिल्म सिटी गोरेगांव में लॉन्च किया गया था। एल्बम में चार मूल ट्रैक और चार रीमिक्स हैं। आर्य टू के आइटम गीत रिंग रिंगा रिंग रिंगा को इसके मूल संगीतकार देवी श्री प्रसाद द्वारा फिल्म के लिए बनाया गया था। गीत में उत्तर भारत की जन्मभूमि के अनुरूप परिवर्तन हुए एक उदाहरण रिंग रिंगा रिंग रिंगा का ढिंग चिका टिक ढिंग चिका चिक में परिवर्तन हुआ है। संगीतकार अनु मलिक ने आरोप लगाया है कि करेक्टर ढीला गाना 2001 की फिल्म अजनबी से उनकी मोहब्बत नाम है की एक आधुनिकीकृत प्रति है। उन्होंने मीडिया से कहा है कि वो संभवतः प्रीतम के खिलाफ साहित्यिक चोरी का मुकदमा दायर करेंगे। गीतकार तुर्की मोहम्मद आजम ने प्रीतम के खिलाफ एक साहित्यिक चोरी का मुकदमा दायर किया है, जिसमें दावा किया गया है कि करेक्टर ढीला के बोल उनके द्वारा 2007 में लिखे गए
एक गीत कॉपी के किए गए थे। बॉम्बे हाई कोर्ट ने इस मामले को खारिज कर दिया है, यह फैसला करते हुए कि प्रीतम गीतकार नहीं हैं, इसीलिए उन्हें उत्तराधिकारी नहीं ठहराया जा सकता है। फिल्म को स्कोर संदीप शिरोडकर ने तैयार किया था। बॉलीवुड हंगामा के जोगिंदर टुटेजा ने एल्बम को पाँच में से चार स्टार स्टार दिए हैं और इसे सम्मानित करते हुए एल्बम में केवल चार गीतों के साथ बहुत अधिक पर हाथ रखने की इच्छा रखते हुए एल्बम को अनुकूल रूप से रेट किया गया है, फिर भी जो उपलब्ध कराया गया है उसमें से काफ़ी अच्छे हैं। ढिंग चिका टिक झिंग चिका चिक और करेक्टर ढीला के साथ जश्न मनाने के सभी कारण न केवल संगीत की दृष्टि से बहुत हिट होने वाले हैं, बल्कि भारी भीड़ खींचने वाले भी हैं। दूसरी ओर मेरी अदा भी एल्बम में अच्छी अच्छी विविधता जोड़ती है। हमको प्यार हुआ के साथ फिल्म रिलीज होने के बाद भांप लेने की क्षमता रखती है। रेडपी की सुकन्या वर्मा ने इसे पाँच में से ढाई स्टार देते हुए यह कहते हुए रेडी एक गाना भरी एल्बम नहीं है, प्रत्येक के लिए एक डीजी रीमिक्स समकक्ष के बावजूद न ही यह गेम चेंजर है, फिर भी इसे कम से कम दो संभावित जन पसंदीदा मिले हैं जो इसके मूल पूरक हैं। अग्रणी आदमी के स्टाइलिश, भीड़ सुखदायक व्यक्तित्व की पेशकश करने के लिए यह रेडी के लिए स्थिर हिट और जाने के लिए पर्याप्त नहीं होना चाहिए। इंडिया वीकली के वी शिवेश कुमार ने एल्बम को पाँच में से चार स्टार दिए हैं और फिल्म फेयर के राहुल गंगवानी ने इसमें पाँच में से चार स्टार दिए हैं। शायद ही हम ऐसे संगीत एल्बमों में आते हैं जो मुख्य अभिनेता के व्यक्तित्व को पूरी तरह से व्यक्त करते हैं। अब्दुल रशीद सलीम Salman Khan उर्फ Salman Khan हिंदी फिल्मों के मशहूर अभिनेता तो हैं ही, इसके साथ साथ वे निर्माता, टेलीविज़न पर्सनालिटी और समाज सेवी भी हैं। लोग उन्हें प्यार से सल्लू भाई, भाईजान आदि नामों से पुकारते हैं। उन्होंने अपने करियर में कई छोटी बड़ी फिल्मों में काम किया है और धीरे धीरे उनके प्रशंसकों की संख्या लगातार बढ़ती गई है। उन्होंने इंडस्ट्री में अपना एक अलग मुकाम स्थापित किया है और हिंदी सिनेमा के अग्रणी अभिनेताओं में से एक हैं। Salman Khan की कुछ अनसुनी बातें जिसके बारे में हम आपको बता रहे हैं। मौजूदा समय उनकी फ़ैन फॉलोइंग का ये आलम है कि ये उनके घर के गैलेक्सी अपार्टमेंट के बाहर उनके चाहने वालों की भीड़ लगी रहती है। उनके फैंस की दीवानगी कुछ ऐसी है कि उनकी एक झलक पाने के लिए उनके प्रशंसक बेताब रहते हैं। कई बार तो ऐसा हुआ है कि Salman Khan को अपने फैंस से काफ़ी दिक्कतों का सामना भी करना पड़ा है। Times Celebs Bollywood actors index rating में वे बराबर टॉप पर रहते हैं। Salman Khan का जन्म इंदौर, मध्य प्रदेश में हुआ था। उनके पिता का नाम सलीम खान है, जो मशहूर फिल्म लेखक रह चुके हैं। उनकी मां का नाम सुशीला चरक है। उनके पिता जम्मू कश्मीर से तो
वहीं उनकी मां महाराष्ट्रियन हैं। पूर्व अभिनेत्री हेलेन उनकी सौतेली मां हैं। उनके दो भाई भी हैं जिनका नाम अरबाज खान और सुहेल खान है। अरबाज की शादी पूर्व में विजय रही और अभिनेत्री मालिका अरोड़ा खान से हुई है। Salman Khan की दो बहनें भी हैं जिनका नाम अलवीरा और अर्पिता है। Salman Khan की पढ़ाई सिंधिया स्कूल ग्वालियर से हुई है, जहां से वे अपने भाई अरबाज खान के साथ पढ़ते थे। इसके बाद की पढ़ाई उन्होंने मुंबई के बांद्रा इलाके में स्थित सेंट लॉरियर्स हाई स्कूल से की है। अगर हम इनके करियर की बात करें तो Salman Khan ने अपने अभिनय करियर की शुरुआत सहायक अभिनेता के तौर पर फिल्म बीबी हो तो ऐसी से की थी। फिर मुख्य अभिनेता के तौर पर उनकी फिल्म मैंने प्यार किया थी जो सुपरहिट रही थी। उनकी फिल्म हम आपके हैं कौन सभी का दिल जीत लिया, तो वहीं फिल्म तेरे नाम में उनके अभिनय की काफ़ी प्रशंसा भी हुई है और अपने अभिनय से उन्होंने सभी को भावुक कर दिया है। इस फिल्म में Salman Khan को अपने अभिनय के सभी से लेकर उनके फैंस की दीवानगी कुछ यूं थी। उन्होंने Salman Khan की तरह अपने बालों की स्टाइल रख ली और वो हेयर स्टाइल तेरे नाम से मशहूर हो गए। इसके बाद उन्होंने कई फिल्मों में काम किया, लेकिन पिछले कुछ वर्षों से उनके प्रशंसकों में इसीलिए भी इजाफा हुआ है कि क्योंकि उन्हें एक्शन फिल्मों में ज़्यादा पसंद किया जाता है। फिल्म वांटेड के बाद उन्होंने लगातार हिट फिल्में की झड़ी लगा दी है। अगर इनके टीवी करियर की बात करें हम तो साल 2008 में Salman Khan ने टीवी शो में 10 का दम होस्ट किया, जिसमें दर्शकों ने काफ़ी पसंद किया। जिसके बाद साल 2010 में बिग बॉस 4 होस्ट किया। बिग बॉस होस्टिंग में Salman Khan ने खूब पॉपुलर हुए थे। Salman Khan ने लगातार बिग बॉस 8, 9, 10, 11, 12, 13 सीजन में भी होस्ट किया। जब अब बिग बॉस 14 भी होस्ट करेंगे। Salman Khan की कुछ प्रसिद्ध फिल्में हैं जिनके बारे में हम आपको बता दें। मैंने प्यार किया, पत्थर के फूल, साजन, अंदाज अपना अपना, हम आपके हैं कौन, करण अर्जुन, खामोशी, जुड़वा, प्यार किया तो डरना क्या, बंधन, बीबी नंबर वन, हम दिल दे चुके सनम, हम साथ साथ हैं, दुल्हन हम ले जाएंगे, तेरे नाम, गर्व, मुझसे शादी करोगी, नो एंट्री, क्योंकि, partner, Yuvraj, wanted, Dabangg, bodyguard, Ek Tha tiger, Dabangg two, king, Bajrangi Bhaijaan, tiger Zinda Hai, race three जैसी फिल्मों में वह इंडस्ट्री के सुपरहिट सुपरस्टार माने जाते हैं। रेडी मूवी 2011 में रिलीज हुई एक रोमांटिक कॉमेडी फिल्म है जिसका निर्देशन Anees Bazmee ने किया है। फिल्म में Salman Khan Asin मुख्य भूमिका में दिखाई दिए, तो वहीं सहायक भूमिका में परेश रावल, आर्या बब्बर, महेश मांजरेकर, अनुराधा पटेल, मनोज जोशी, प्राची पाठक, पुनीत इस्सर, शरत सक्सेना, आदि मुख्य भूमिका में नजर आए थे। साथ ही फिल्म में संजय दत्त, कंगना रनौत, जरीन खान, अरबाज खान, अजय देवगन मुख्य भूमिका में नजर आए थे। इस फिल्म की कहानी साफ सुथरी पारिवारिक फिल्म है, जिसे पूरे परिवार के सदस्यों के साथ देखा जा सकता है। सभी जानते हैं कि Salman Khan का पसंदीदा नाम प्रेम है और इस फिल्म में भी उन्होंने प्रेम के रूप में जिस तरह का प्यार किरदार निभाया है, दर्शकों ने उन्हें फिर से मुरीद हो गए हैं। फिल्म की कहानी पूजा और प्रेम की कहानी है। इस प्रेम कहानी में उसका पूरा परिवार प्रेम के साथ, प्रेम का दिल का बेहद अच्छा इंसान है। वो अपने दोस्तों की मदद करता है, लेकिन घर वालों की नज़र में वो बिगड़ी औलाद है। पारिवारिक वाले चाहते हैं कि प्रेम के लिए किसी सुकन्या की तलाश हो जाए। इसी क्रम में पूजा प्रेम के घर आती है। पूजा प्रेम की नज़दीकियां बढ़ जाती हैं। पूरा परिवार पूजा और प्रेम को एक करना चाहता है, लेकिन यही कहानी में ट्विस्ट तब आता है जब पूजा के दो मामा जिसे आशीर्वाद से पूजा प्रेम से शादी करना चाहती है, तो कैसे प्रेम पूजा के मामाओं को ठीक करता है, पूरी कहानी इस पर आधारित है। फिल्म में बेहद हास्य संवाद, हास्य प्रस्तुति करने की कोशिश की गई है।
रेडी मूवी में प्रेम Salman Khan को भागी हुई दुल्हन संजना से प्यार हो जाता है, जो पारिवारिक अतिथि के रूप में सामने आती है और अपने महान परिवार की शरण में ले लेती है। लेकिन इससे पहले कि वो उससे शादी कर सके, उसे उसकी पारिवारिक समस्याओं को सुलझाना होगा और उसके युद्धत्व बाकीले समस्याओं को सुलझाते हुए एक आदर्श हम साथ साथ हैं परिवार में बदलना होगा। एक्शन ड्रामा और कुछ लो ब्रा ह्यूमर का समय है। यह समझाना मुश्किल है कि Anees Bazmee फिल्मों को क्यों नहीं बनाते। आमतौर पर इसका कोई तर्क नहीं होता। Thank you, no problem. लेकिन फिर यह समझना आसान है कि Anees Bazmee फिल्में क्यों नहीं बनाते हैं। अति तार्किक और गैर सनसनी खोज का जश्न मनाने के लिए जो एक उच्च तनाव के एक चिकित्सीय हो सकता है। श्रोता तैयार है, दया करके एक और कारण भी है। Salman Khan ये फिल्म अभिनेता के बजाय मनोरंजन करने वाले Salman Khan के लिए एक बेजोड़ गीत है। और हाँ, उस, उस, उस स्तर पर काम करता है एक अभिनेता के वन मैन शो के लिए वापस बैठे, जो स्क्रीन पर अपनी बड़ी से बड़ी छवि के बारे में अधिक से अधिक अप्राय हो जा रहा है और आपको अपनी इच्छा के लिए सभी धमाके मिलेंगे। तो आपके पास Salman Khan वह सब कुछ कर रहे हैं जो वह करना पसंद करते हैं और आप देखना पसंद करते हैं। वह चुटकुले संवादों से बात करता है, जोरदार और बहुत अच्छी तरह से कोरियोग्राफ के गीतों और नृत्यों में टूट जाता है, बेशर्म अंदाज में लड़की से रोमांस करता है जब तक वांछित होता है। अजय हिट मशीन बन जाता है। अपने लोकप्रिय पारिवारिक लड़के अवतार को कभी नहीं जाने देता। मैंने प्यार का मूल प्रेम याद रखें और लगातार इसे ऊपर से खोलकर आपको हंसाने की कोशिश करता है और हाँ वही करता है जो उसे करना चाहिए। अपनी कमीज उतारता है, अपने पूरे परिवार की तरह से तराशे हुए शरीर को उजागर करता है और व्यर्थ पूछता है कि मज़ा आया क्या? हाँ, बहुत मज़ा आया, लेकिन केवल तभी जब आप एक नियमित दिमाग को छोड़ने वाली फिल्म के लिए जाने सभी ढोंगों को दूर कर सकें। बाकी किरदार भी पागल हैं, कई पुरुष, महिलाएं, उनके लड़के, आप उनकी गिनती खो देते हैं। मूर्खतापूर्ण बोलते हैं, कर्कश बोलते हैं, संगीत बहरे डेसिबल स्तरों पर बजता है, कैनवास और फिल्म के रंग गजब हैं और लाउड स्पीकर और आपको सोचने का मौका देने के लिए आराम करने का कोई क्षण नहीं है।
समाज और वन ऑफ एंटरटेनमेंट द्वारा वितरित किया गया था। खान ने फिल्म का वर्णन भी किया था, जबकि कहानी गोपी मोहन और कोना बेकेंट ने लिखी थी। इस फिल्म के निर्देशक हैं Anees Bazmee और इस फिल्म के लेखक हैं राजीव कौल, इकराम अख्तर, राजन अग्रवाल और इसे संपादित किया है निसार अख्तर और फरहाद साजिद ने और इसकी कहानी लिखी है गोपी मोहन और कोना बेकेंट ने और यह मूवी आधारित है श्रीनु वैतला द्वारा तैयार किया गया था। इस फिल्म को निर्मित करने वाले हैं रजत रवैल, Bhushan Kumar, नितिन मनमोहन, कृष्ण कुमार, सुहेल खान और इस फिल्म को अभिनीत किया है Asin थोटुमकल, Salman Khan और इस फिल्म का छायांकन करने वाले हैं सुनील पटेल और इस फिल्म को संपादित किया है रितेश सोनी ने और इस फिल्म में संगीत दिया है प्रीतम चक्रवर्ती ने। यह मूवी 3 जून 2011 को भारत में रिलीज हुई थी। इसकी कार्यकारी समय है 145 मिनट, देश भारत, भाषा हिंदी। अगर बजट की बात की जाए तो यह मूवी 30 करोड़ के बजट पर तैयार हुई थी। अगर इसके बॉक्स ऑफिस कलेक्शन की बात करें तो इसने बॉक्स ऑफिस पर 180 करोड़ की शुद्ध कमाई की थी। प्रधान फोटोग्राफी जून 2010 में शुरू हुई फिल्म की शूटिंग श्रीलंका, बैंकॉक और मुंबई में की गई थी। फर्स्ट लुक पोस्टर 5 अप्रैल 2011 को लॉन्च किया गया था। 3 जून 2011 को दुनिया भर में नाटकीय रूप से रिलीज किया गया था। रेडी ने एक गैर अवकाश फिल्म के लिए भी सभी रिकॉर्ड तोड़ दिए। इसने भारत में तीस रुपये की तुलना में 120 करोड़ की शुद्ध कमाई की थी। करोड़ का बजट था और आजीवन वैश्विक संग्रह 180 करोड़ था। फिल्म को आलोचकों से मिश्रित समीक्षा मिली है। इसके संगीत, हास्य और खान के प्रदर्शन के लिए प्रशंसा मिली है, लेकिन इसकी लंबाई और पटकथा के लिए आलोचना की गई है। रेडी टू नामक एक आध्यात्मिक सीक्वल की घोषणा जुलाई 2018 में की गई थी।
Asin की शादी के बाद फिल्मों में संन्यास लेने के कारण यह पुष्टि हो गई है कि वो अगली कड़ी में वापसी नहीं करेंगे। तो दोस्तों, इस फिल्म की कहानी शुरू होती है फुर्तीला प्रेम अपने प्रेमी राजू के साथ अपनी सहेली खुशी को भगाने में मदद करता है। इससे उसके पिता अभिनव और कपूर नाराज हो जाते हैं। प्रेम अपने परिवार को शांत कराता है, जो एक महिला पूजा के साथ उसकी शादी तय करता है। संजाना जो अभी-अभी अपनी शादी से भागी है, प्रेम को अपने चाचा को पूजा छोड़ने के बारे में बताते हुए सुनाती है। जैसा कि कपूर परिवार अभी तक उससे नहीं मिला है, संजाना उसके रूप में पोज देती है और साथ रहती है और जल्द ही कपूरों पर जीत हासिल कर लेती है। उसके मामा अमर और सूरज उसकी शादी कराने के लिए दूल्हे की तलाश करते हैं। सूरज का बेटा आर्यन प्रेम के कारण कोमा में चला जाता है, जिसे संजाना की पहचान का पता चलता है, लेकिन वे प्यार में पड़ जाते हैं। सूरज संजाना को ले जाता है। सच्चाई के बावजूद कपूर अभी भी उससे प्रेम की पत्नी के रूप में चाहते हैं। संजाना से वादा करते हुए वो उससे शादी करने का एक रास्ता खोज लेगा। प्रेम बली के भतीजे के रूप में पेश करता है, जो एक चार्टर्ड अकाउंटेंट है जो अमर और सूरज की सेवा करता है। जल्द ही कपूर परिवार ने चौधरी को धोखा देकर संजाना को प्रेम से शादी करा करने दिया। आर्यन ठीक हो जाता है और प्रेम के बारे में खुलासा करता है, जो तब बताता है कि कैसे संजाना की दिवंगत मां गीता उनका मिलन चाहती थी और उसकी शादी कर दी गई। अमर और सूरज को अपनी गलती का एहसास होता है और उन्हें माफ़ कर दिया जाता है। अंत में प्रेम और संजाना शादी कर लेते हैं और अपनी शादी की तस्वीर खींच लेते हैं। तो दोस्तों, इस फिल्म में किसने कौन सा रोल प्ले किया इसके बारे में भी हम आपको बताते चलें। प्रेम कपूर के रूप में Salman Khan, सुमित्रा और राम के बेटे भरत और लक्ष्मण के भतीजे खुशी का दोस्त संजाना के पति हैं। संजाना सिंह कपूर पूजा मल्होत्रा नकली के रूप में, Asin थोटुमुकल गीता की बेटी ईश्वर की पोती अमर और सूरज की भतीजी हैं। अर्जुन और आर्यन के चचेरे भाई हैं। पूजा का धोखेबाज प्रेम की पत्नी है। बलिदान भारद्वाज उर्फ बल्ली के रूप में परेश रावल जी हैं। अमर और सूरज के चार्टर्ड अकाउंटेंट की सेवा शकुंतला का पति कर रहा है। महेश मांजरेकर राम कपूर उर्फ के के मोदी के रूप में हैं। भारत भरत और लक्ष्मण के भाई सुमित्रा के पति प्रेम के पिता सुमित्रा कपूर के रूप में अनुराधा पटेल हैं। राम की पत्नी प्रेम की मां हैं। आस्था गिल के रूप में ओलिविया भार भरत कपूर उर्फ बीके मोदी के रूप में मनोज जोशी जी हैं। राम और लक्ष्मण के भाई सुमन का पति प्रेम के चाचा हैं। प्राची पाठक सुमन कपूर के रूप में भरत की पत्नी प्रेम की चाची हैं। मनोज पहावा लक्ष्मण कपूर उर्फ श्री सम्राट माथुर के रूप में हैं। राम और भरत के भाई शीला के पति प्रेम के चाचा हैं। किरण आहूजा शीला कपूर उर्फ श्रीमती यातिका माथुर लक्ष्मण की पत्नी प्रेम की चाची हैं। ईश्वर चौधरी के रूप में पुनीत ईश्वर हैं। गीता अमर और सूरज के पिता संजाना, अर्जुन और आर्यन के दादा, जूनियर अमर के परदादा हैं। सूरज चौधरी के रूप में शरद सक्सेना ईश्वर का बेटा, गीता और अमर के भाई शालिनी का पति संजाना और अर्जुन के चाचा आर्यन के पिता हैं। शालिनी चौधरी उर्फ शालू के रूप में प्रवीण देश पांडे सूरज की पत्नी संजाना और अर्जुन की मौसी आर्यन की मां हैं। अमर चौधरी के रूप में अखिलेंद्र मिश्रा ईश्वर का बेटा, गीता और सूरज के भाई राधिका के पति हैं। संजाना और आर्यन के चाचा अर्जुन के पिता जूनियर अमर के दादा हैं। राधिका चौधरी के रूप में है गार्गी पटेल, अमर की पत्नी संजाना और आर्यन की मौसी, अर्जुन की मां जूनियर अमर की दादी हैं। आर्यन चौधरी के रूप में नितिन धीर शालिनी और सूरज का बेटा है। ईश्वर का पोता गीता अमर और वीर का भतीजा संजाना और अर्जुन की चचेरी बहन है। आर्य बब्बर वीरचंद्र त्यागी के रूप में शालिनी की बहन का पति आर्यन के चाचा हैं। आयशा चौधरी के रूप में ईवा ग्रोवर हैं। अर्जुन की पत्नी जूनियर अमर की मां हैं। अमर चौधरी उर्फ छोटा अमर के रूप में मोहित बघेल हैं। आयशा और अर्जुन का बेटा राधिका और अमर का पोता ईश्वर के पपोत्र हैं। जसविंदर गार्डनर शकुंतला भारद्वाज उर्फ शकू के रूप में बलिदान की पत्नी हैं। लहरी के रूप में सुदेश लहरी हैं। अरुण बली गुरुजी के रूप में हैं। छोटे गुरुजी के रूप में हेमंत पांडे हैं। अभिनव पाठक के रूप में मिथिलेश चतुर्वेदी और खुशी के पिता हैं। अमृता रायचंद पूजा मल्होत्रा के रूप में हैं। शालिनी साहुता नैना परोजकर के रूप में कपूर की नौकरानी हैं। कुब्रा सैद सुनैना सेठी के रूप में कपूर की नौकरानी हैं। युवराज मेहरा के रूप में राजीव काचरू राधिका की बहन के पति अर्जुन के चाचा हैं। किरण चौकसी के रूप में कंगना रानौत गौरव की प्रेमिका और प्रेमी हैं। खुशी पाठक सोनकर के रूप में जरी खान अभिनव की एक बेटी, प्रेम का दोस्त गौरव की पूर्व मंगेतर राजू की पत्नी हैं। गौरव किर्लोस्कर के रूप में अरबाज खान किरण की प्रेमी और प्रेमी खुशी की पूर्व मंगेतर हैं। राजकुमार सोनकर उर्फ राजू के रूप में अजय देवगन खुशी के पति हैं। ताराचंद्र अग्रवाल के रूप में संजय दत्त विवाह रजिस्ट्रार तलाक वकील हैं।
इस फिल्म की शूटिंग पहले मॉरिशस में होनी थी, हालांकि Salman Khan के अनुरोध पर स्थान बदलकर श्रीलंका कर दिया गया था। Salman Khan ने श्रीलंका को भारत से निकटता और भारतीय प्रस्तुतियों के लिए इसे उपयुक्त परिदृश्य के रूप में चुनने के अपने निर्णय का वर्णन किया। शूटिंग 20 जून 2010 को कोलंबो में शुरू हुई थी। शूटिंग का पहला शेड्यूल कोलंबो और पड़ोसी बेटोटा के स्थानों पर 27 दिनों से अधिक समय तक चला था। इस दौरान लगभग 40 परसेंट फिल्मांकन पूरा हो गया था। शूटिंग का दूसरा शेड्यूल अक्टूबर 2010 में शुरू होने वाला था, लेकिन Salman Khan की आंखों की समस्याओं के कारण इसमें देरी हुई। मुख्य अभिनेता ने Anees Bazmee से तब तक शूटिंग में देरी करने का अनुरोध किया जब तक कि उनकी हालत में सुधार नहीं हो जाता है। मुंबई में 3 नवंबर 2010 से फिर से शूटिंग शुरू हुई। तैयार के हिस्से मुंबई के फिल्म सिटी और मुंबई के उत्तर में मध्य द्वीप में चेरिश स्टूडियो में शूट किया गया था। शूटिंग का अंतिम शेड्यूल फरवरी 2011 में बैंकॉक में शुरू हुआ था। रिपोर्टों के अनुसार अभिनेता अजय देवगन, संजय दत्त और कंगना रनौत, जो डेविड धवन की फिल्म की शूटिंग के लिए बैंकॉक में थे, राज कल्स को Salman Khan ने फिल्म का हिस्सा बनने के लिए बुलाया था। तीनों ने कैमियो अपीयरेंस करते हुए एक दिन के लिए शूटिंग की। अरबाज खान और जरी खान ने भी फिल्म में छोटे कैमियो के लिए शूटिंग करने की पुष्टि की थी। शूटिंग का अंतिम शेड्यूल मार्च 2011 में पूरा हुआ। रेडी के दो गाने करेक्टर ढीला और ढिंग चिका टिक ढिंग चिका टिक, जिन्हें बैंकॉक में फिल्माया गया था, मुंबई के फिल्म सिटी स्टूडियो में फिर से शूट किया गया था। निर्माता Bhushan Kumar के अनुसार पूरी प्रोडक्शन टीम को लगा कि दृश्य गाने के अनुकूल नहीं हैं। गीत करेक्टर ढीला, जिसमें Salman Khan और जरी खान एक कैमियो उपस्थिति में हैं, अनुभवी अभिनेता राज कपूर, दिलीप कुमार और धर्मेंद्र को श्रद्धांजलि दी है। इस फिल्म की रिलीज की तारीख पहले 27 मई को निर्धारित की गई थी, लेकिन बाद में इसे 3 जून तक बढ़ा दिया गया था। कई मल्टीप्लेक्सों में 29 मई में रिलीज के पाँच दिन पहले को अग्रिम बुकिंग खोली गई। यह कम से कम एक हज़ार यूएफओ डिजिटल प्रिंटरों और लगभग 1900 प्रिंटरों पर रिलीज होने वाली पहली भारतीय फिल्म बन गई। सिंगल स्क्रीन पर अग्रिम दबंग से मेल खाता था और यहां तक कि इसे कई जगहों पर बेहतर भी किया गया है। विश्व प्रीमियम ने 1 जून 2011 को दुबई के ग्रैंड सिनेप्लेक्स में हुआ था।
इस फिल्म को आलोचकों से मिश्रित समीक्षा मिली। The times of India के निकहत काज़मी ने इसे पाँच में से तीन स्टार देते हुए कहा कि यह फिल्म अभिनेता के बजाय मनोरंजन करने वाली Salman Khan के लिए एक बेजोड़ गीत है और हाँ, यह उस स्तर पर काम करती है। बॉलीवुड हंगामा के तरण आदर्श ने फिल्म को पाँच में से चार पुरस्कार देते हुए कहा, कुल मिलाकर रेडी सख्ती से जनता के लिए और उन लोगों के लिए है जो आमतौर पर मसाला मनोरंजन पसंद करते हैं। फिल्म सुपर संगीत करेक्टर ढीला के साथ खुद को गौरवान्वित करती है और ढिंग चिका टिक ढिंग चिका चिक परिहास और नौटंकी बहुत और निश्चित रूप से Salman Khan जनता के प्रिय और इस फिल्म के मुख्य धारा फिल्मफेयर पाँच में से चार सितारों को भी सम्मानित किया है। जबकि टिप्पणी करते हुए जब Salman Khan या रजनीकांत की फिल्म की बात आती है तो उस उनका प्रदर्शन महत्वपूर्ण नहीं होता। जब Salman Khan या रजनीकांत की फिल्म की बात आती है तो उनका प्रदर्शन महत्वपूर्ण नहीं होता, यह दर्शकों का प्रदर्शन है जो मायने रखता है। इसे साढ़े तीन स्टार की रेटिंग दी और कहा, रेडी बॉक्स ऑफिस पर अच्छा स्कोर करेगी। एक शानदार शुरुआत, सुपरहिट संगीत, Salman Khan और एक अच्छे मनोरंजन के लिए धन्यवाद खुराक है। एनडीटीवी मूवी की अनुपमा चोपड़ा ने टिप्पणी करते हुए दो सितारों को सम्मानित किया, शुक्र है कि रेडी उसी आत्मा चूसने वाली श्रेणी में है जैसे कि निर्देशक Anees Bazmee की पहली फिल्म थैंक यू और नो प्रॉब्लम, लेकिन यह अभी भी उनके विशेष ब्रांड में बहुत अधिक है। ब्रेन डेड हंसी मजाक के लिए कुछ भी। रेडिफ़ डॉट कॉम के राजा सेन ने फिल्म को यह कहते हुए डेढ़ स्टार से सम्मानित किया है कि रेडी कोई मतलब निकालने की कोशिश भी नहीं करता और इसीलिए सपाट हो जाता है। केवल यह पैसे के लिए मूल्य से अधिक जबरन वसूली है। सिफी की सोनिया चोपड़ा ने टिप्पणी करते हुए ढाई सितारों से सम्मानित किया गया और फिल्म की पूरी तरह से Salman Khan पर केंद्रित है। वह यह सब कर रहा है, बुद्धिमान दरारें, भव्य नृत्य, बुरे लोगों की पिटाई और लड़की के साथ रोमांस करना, यह सब उसकी विशेषता ड्रा और स्वैगर के साथ है। याहू के कुणाल गुहा फिल्मों ने फिल्म को एक सितारा दिया है और कहा है कि फिल्म समाप्त होने से इनकार करती है क्योंकि अनावश्यक भ्रम और जटिलताएं ढेर हो जाती हैं। आपको आश्चर्य होगा कि क्या इस इसे साफ करने के लिए पर्याप्त रील बाकी है। सी एन ए
आईबीएन के राजीव मसंदा फिल्म को पाँच में से डेढ़ स्टार से सम्मानित किया है और ये टिप्पणी करते हुए रेडी सख्त Salman Khan और प्रशंसकों के लिए क्या कोई अन्य प्रकार है जो इस तथ्य को माफ करने को तैयार है कि इसे बेस्वाद बेहुदा फिल्म में कोई बात करने की साजिश है, फिर भी दो घंटे और तीस मिनट में आलस्य से सामने आता है। Salman Khan इससे बेहतर के हकदार हैं। The Indian express की शुभ्रा गुप्ता ने फिल्म को एक सितारा दिया है और कहा है कि इस फिल्म को वास्तव में।